तो अब शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। आपने जैसा मेरा पहला वीडियो इसका देख ही लिया है, atoms and Nuclie, परमाणु और नाभिक, जिसमें हमने एक से लेकर चालीस प्रश्नों को आपको समझाया था, व्याख्या सहित पूर्ण तरह से आपको हमने समझाने का प्रयास किया था। अब हम इस वीडियो का Part-2 शुरू कर रहे हैं और प्रश्न संख्या इकतालीस के साथ। तो देखिए, पहला प्रश्न अर्थात इकतालीसवां प्रश्न इसका है कि प्रकीर्णित अल्फा कणों का गमन पथ होता है वृत्ताकार, दीर्घवृत्ताकार, परवलयाकार, अति परवलयाकार। तो आप इस प्रश्न से समझ ही गए होंगे कि जब रदरफोर्ड ने अल्फा कण का जो प्रकीर्णन प्रयोग किया था तो उसमें उसने क्या किया था कि सोने की एक पतली पत्ती लेकर उस पर अल्फा कणों की बौछार की थी। उसने देखा था कि अधिकतर अल्फा कण सोने की पतली पत्ती से पार निकल जाते हैं, जबकि लगभग बीस हजार कणों में से दो या तीन कण ऐसे थे जो अधिक कोण पर विक्षेपित हुए और एक कण ऐसा था जो टकराकर वापस लौट आया था। इसको देखकर रदरफोर्ड बहुत आश्चर्यचकित हुए थे और इस आधार पर उसने कुछ निष्कर्ष निकाले थे। पहला निष्कर्ष क्या था, क्योंकि अधिकतर अल्फा कण सोने की पतली पत्ती से पार निकल जाते हैं, इसलिए परमाणु का अधिकतर भाग खोखला होता है। नंबर दो, क्योंकि कुछ कणों में से, मतलब नहीं सॉरी, बीस हजार कणों में से अर्थात बहुत अधिक कणों में से एक या दो कण अधिक कोण पर विक्षेपित हुए, इसका मतलब परमाणु के मध्य में कोई भारी और धनावेशित भाग होना चाहिए, क्योंकि अल्फा कण धनावेशित है, तो धनावेशित कण तभी विक्षेपित होगा जब कोई भारी कण हो। अल्फा कण भारी है क्योंकि इसका जो द्रव्यमान संख्या है वो चार है, तो परमाणु के मध्य में कोई भारी भाग होना चाहिए और धनावेशित भाग होना चाहिए, तभी अल्फा कण विक्षेपित होगा। तो उसने मान लिया कि परमाणु के मध्य में एक भारी और धनावेशित भाग होता है जिसमें परमाणु का समस्त द्रव्यमान केंद्रित होता है। ठीक है, तो अब जो ये कण प्रकीर्णित होते हैं इनका जो पथ है वो कैसा होता है, वो अति परवलयाकार, हाइपरबोलिक होता है। ठीक है, तो इसमें ऑप्शन हमारा हो जाएगा डी। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न पर। तो देखिए, रदरफोर्ड अल्फा कणों के प्रकीर्णन संबंधी प्रयोग में नाभिक के निकटतम जो अल्फा कण पहुंचते हैं वे, सीधी सी बात है, जो अल्फा कण नाभिक के निकटतम पहुंचेंगे वही तो अधिक प्रकीर्णित होंगे, अर्थात जितनी नाभिक के समीप जाएगा अल्फा कण उतने ही अधिक कोण से वो प्रकीर्णित होगा। तो, तो देखिए, निकटतम नाभिक के निकटतम जो अल्फा कण पहुंचते हैं, इसका मतलब वे क्या होंगे, सीधे चले जाते हैं, गलत, वो तो विक्षेपित होंगे। नाभिक से दूर जो होंगे वो सीधे जाएंगे, थोड़ा सा विक्षेपित नहीं, नाभिक के निकटतम होंगे वो बहुत अधिक विक्षेपित हो जाते हैं। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा हमारा, C is the correct answer. D देखते हैं, रुक जाते हैं, रुकेगा नहीं, ठीक है।
अब प्रश्न संख्या तैतालीस, तो देखिए रदरफोर्ड का प्रकीर्णन प्रयोग निम्न में से किसका अस्तित्व सिद्ध करता है? सबसे मुख्य बात क्या थी कि परमाणु के मध्य में एक अति सूक्ष्म भाग में समस्त धनावेश और द्रव्यमान केंद्रित होता है, जिसे नाभिक नाम दिया गया, तो धनाविष्ट नाभिक का, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? ऑप्शन बी, नाभिक ऋणाविष्ट हो ही नहीं सकती, तो ऑप्शन ए वैसे ही गलत हो गया, नाभिक में न्यूट्रॉन का, ठीक है। तो ये न्यूट्रॉन में तो 1932 में जाके खोज हुई थी और ये प्रकीर्णन प्रयोग 1909 से शुरू हुआ था और 1911 में संपादित हुआ था, ठीक है। परमाणु में धनावेश के समविभाजन का ये गलत है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन बी ही सही है। तो अब चलते हैं हम अगले प्रश्न पर। देखिए हाइड्रोजन के पर बोर मॉडल में कौन सा विकल्प अशुद्ध है, ठीक है। तो अब देखिए पढ़ते हैं हम, एनवी कक्षा की त्रिज्या एन स्क्वायर के अनुक्रमानुपाती होती है, मुख्य क्वांटम संख्या के समानुपाती होती है। तो देखिए हम जानते हैं कि हाइड्रोजन परमाणु के लिए जब बोर ने त्रिज्या की गणना की थी तो वो एनवी जो त्रिज्या थी, मतलब एनवी कक्षा की जो त्रिज्या थी वो किसके बराबर थी हाइड्रोजन के लिए, पॉइंट फाइव टू नाइन और एन स्क्वायर अपॉन जेड, ठीक है। जेड यहाँ एक ले लेंगे क्योंकि हाइड्रोजन के लिए परमाणु क्रमांक एक है, इतने आंगस्ट्रॉम। अब तो अपने आप देख रहे हैं जेड बराबर एक आ जाएगा और ये कांस्टेंट राशि है ही, तो आर एन किसके समानुपाती हो जाएगा, एन स्क्वायर, अर्थात एनवी कक्षा की जो त्रिज्या है वो एन स्क्वायर अर्थात मुख्य क्वांटम संख्या के समानुपाती होती है। तो ये तो सही है बिल्कुल, और इसमें पूछ क्या रहा है, अशुद्ध। तो देखिए अगले उस पर चलिए, एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा एन के अनुक्रमानुपाती होती है। अरे एनवी कक्षा की जो कुल ऊर्जा का मान था ई एन, वो कितना मान आया था, माइनस तेरह दशमलव छः Z square upon N square, इतने इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब देखिए जेड स्क्वायर तो एक का वर्ग हो जाएगा हाइड्रोजन परमाणु के लिए, तो एन स्क्वायर के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। तो एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा एन के व्युत्क्रमानुपाती नहीं, एन स्क्वायर के, क्योंकि इससे दिख ही रहा है ई एन is है ना reciprocal to one upon reciprocal to N square, ठीक है। अर्थात एनवी कक्षा की जो त्रिज्या है वो एन स्क्वायर की व्युत्क्रमानुपाती होती है, क्योंकि ये कांस्टेंट है भाई, तो ये गलत है। तो अशुद्ध तो मिल गया बी, करेक्ट आंसर बी है। और को भी देख लेते हैं, चलिए। किसी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग एच अपॉन टू पाई का पूर्ण घनज होता है। तो बोर की ये मुख्य कल्पना थी, बोर ने बताया था कि इलेक्ट्रॉन ऐसा नहीं है कि हर कक्षा में चक्कर लगाए, वो केवल उन्हीं कक्षाओं में चक्कर लगाता है जिनका कोणीय संवेग एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज होता है, अर्थात एम बी आर बराबर किसके होता है, N H upon two pi के। एन का यहाँ मान एक दो तीन चार हो सकता है, ठीक है भाई। और इन कक्षाओं को क्या नाम दिया था उसने, स्थायी कक्षाएं। तो सास बिल्कुल सही है। दा और बता देता हूं मैं आपको, किसी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की स्थितिज ऊर्जा का परिमाण गतिज ऊर्जा से अधिक होता है। तो देखिए स्थितिज ऊर्जा अर्थात पोटेंशियल एनर्जी थी, ये थी भाई माइनस सत्ताईस दशमलव दो Z square upon N square इतने इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है भाई। और काइनेटिक एनर्जी थी वो थी प्लस तेरह दशमलव छः Z square upon N square इतने इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो अपने आप देखिए कि जो स्थितिज ऊर्जा का जो परिणाम है वो 27.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होगा प्रथम कक्षा के लिए, क्योंकि प्रथम कक्षा के लिए एन का मान एक रख देंगे, जेड का मान हाइड्रोजन के लिए एक हो जाता है। तो प्रथम कक्षा के लिए ही देख लें हम कि स्थितिज ऊर्जा का मान परिमाण कितना होगा, 27.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और अगर हम वही बात करें गतिज ऊर्जा की तो वो कितना मान होगा प्रथम कक्षा के लिए 13.6। तो सिद्ध हो गया ना, किसी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की स्थितिज ऊर्जा का परिमाण गतिज ऊर्जा से अधिक होता है, अर्थात potential energy is greater than kinetic energy. ठीक है, अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो देखिए हाइड्रोजन परमाणु की मूल अवस्था में ऊर्जा तेरह दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, ठीक है। एन बराबर पाँच ऊर्जा स्तर में इसकी गतिज ऊर्जा कितनी होगी? तो देखिए सूत्र आपको याद होना चाहिए कि ई एन अर्थात एनवीं कक्षा में जो गतिज ऊर्जा होती है या कुल ऊर्जा होती है, चलो कुल ऊर्जा की बात कर रहे हैं, तो वो होगी माइनस तेरह दशमलव छः जेड स्क्वायर, हाइड्रोजन के लिए एक हो जाता है, बटे एन स्क्वायर। अब किस कक्षा में पूछ रहा है, पांचवीं कक्षा में, तो देखिए माइनस तेरह दशमलव छः बटे पाँच का वर्ग, तो सीधी सी बात है माइनस तेरह दशमलव छः में पच्चीस का भाग दे दीजिए। तो देखिए भाग नहीं जा रहा है तो जीरो दशमलव पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस कितने ग्यारह और पच्चीस चौका सौ, पच्चीस चौका सौ, इतने इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो देखिए इसमें ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, और ये माइनस का चिन्ह है ही भाई, ठीक है, तो ए ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न कौन सा है, छियालीस।
हाइड्रोजन परमाणु के बोर मॉडल के अनुसार विकिरण उत्सर्जित होता है जब इलेक्ट्रॉन, तो अब ये तो चौथी परिकल्पना है उसकी, हाइपोथेसिस है क्या है कि जब कोई इलेक्ट्रॉन उच्च कक्षा से निम्न कक्षा में संक्रमण करता है, अर्थात कूदता है, जंप करता है, तो वो ऊर्जा उत्सर्जित करता है। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसमें? सी हो जाएगा। और इसका सूत्र भी आपको पता होना चाहिए कि E N two minus E N one, अर्थात कोई एन टू कक्षा से एन वन कक्षा में अगर वो संक्रमण करे, अर्थात उच्च कक्ष से निम्न कक्ष में अगर संक्रमण करे तो वो ऊर्जा उत्सर्जित करेगा, जिसको हम एच न्यू सूत्र से देंगे। ठीक है, इतनी ऊर्जा का फोटोन उत्सर्जित करता है। अब अगले प्रश्न पर चलते हैं। परमाणु के नाभिक में अवश्य रहेगा। अब एक बात ध्यान रखनी है ना भाई, परमाणु के नाभिक में प्रोटॉन अवश्य रहेगा, न्यूट्रॉन हो या ना हो। ठीक है, क्यों? परमाणु का जो द्रव्यमान है वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या से मिलकर बना होता है, लेकिन हाइड्रोजन एक ऐसा नाभिक है जिसमें प्रोटॉन की संख्या एक है और द्रव्यमान संख्या भी एक है, अर्थात उसमें न्यूट्रॉन है ही नहीं, तो न्यूट्रॉन हाइड्रोजन के लिए नहीं होता, इसलिए हम कह नहीं सकते भाई और सभी नाभिकों में न्यूट्रॉन है लेकिन हाइड्रोजन में नहीं है। तो परमाणु के नाभिक में अवश्य रहेगा, कौन रहेगा? प्रोटॉन अवश्य रहेगा। इलेक्ट्रॉन हो सकता है हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन त्याग दे, भाई जब एक इलेक्ट्रॉन त्याग देगा तो H plus में बदल जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन कहाँ है उसके पास, केवल प्रोटॉन रह जाएगा, पॉजिट्रॉन। ठीक है, तो इसमें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए। अब बीटा किरणें होती हैं तीव्रगामी, हम जानते हैं बीटा किरणें क्या होती है, तीव्रगामी इलेक्ट्रॉन होती हैं, तो इसमें भी आंसर क्या हो जाएगा? बी। और अब देखिए अगला प्रश्न आते हैं गामा किरणों का। अब हम जानते हैं कि जब किसी नाभिक से गामा किरणें उत्सर्जित होती हैं तो उस नाभिक पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, अर्थात गामा किरणों का द्रव्यमान शून्य और आवेश भी शून्य, तो इसके लिए ऑप्शन ए सही हो जाएगा। गामा किरणों का होता है शून्य आवेश और शून्य द्रव्यमान। अब अगला प्रश्न चलते हैं भाई, निम्नलिखित में मूल कण नहीं है। अब मूल कणों के बारे में आपको जानकारी है ही कि कौन-कौन से भाई, कि electron, proton, neutron, photon, meson, neutrino, anti neutrino, ये सब क्या है, मूल कण है। ठीक है, लेकिन क्या नहीं है, देखिए न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन ये तो मूल कण है, अल्फा कण नहीं है, ये नाभिक से उत्सर्जित होते हैं, विकिरण उत्सर्जित है ना, अल्फा बीटा गामा ये किरणें हैं जो नाभिक से उत्सर्जित होती हैं, और कौन से पदार्थ उत्सर्जित करते हैं, रेडियो एक्टिव पदार्थ, तो इसमें ऑप्शन डी आ जाएगा भाई। तो देखिए अब इक्यावनवा प्रश्न देखिए, बीटा विकिरण में उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की उत्पत्ति है। तो बीटा विकिरण कण कब उत्सर्जित होता है, नाभिक से कब होता है? जब नाभिक के अंदर का न्यूट्रॉन विघटित होकर प्रोटॉन में बदलता है। तो इस विघटन की प्रक्रिया में, अर्थात न्यूट्रॉन जब प्रोटॉन में विघटित होता है उस समय बीटा कण की उत्पत्ति होती है और वो नाभिक से उत्सर्जित हो जाता है, क्योंकि नाभिक के अंदर भाई बीटा कण अर्थात ऋणावेशित कण कैसे रह सकता है, ठीक है। तो अब इसका समीकरण आपको याद होगा ही कि जैसे न्यूट्रॉन है, इसको न्यूट्रॉन को हम कैसे किस सिंबल से व्यक्त करते हैं, जीरो एन वन, क्योंकि इसका परमाणु क्रमांक जीरो है और मास तो एक है ही। तो जब ये परिवर्तित होता है किसमें, एक प्रोटॉन में, वन एच वन। क्यों? क्योंकि वन एच वन भाई सीधे प्रोटॉन ही तो है, न्यूट्रॉन कहाँ है इसमें। और साथ में क्या उत्पन्न होगा, एक बीटा कण। और बीटा कण को हम कभी-कभी केवल ई से व्यक्त कर देते हैं, कभी केवल बीटा से व्यक्त कर देते हैं, कभी माइनस वन बीटा जीरो, क्योंकि इसका मास क्या है, automic mass जीरो है। साथ में एंटी न्यूट्रॉनो भी पैदा होता है, ये, ये क्या है, एंटी न्यूट्रॉनो है, और साथ में ऊर्जा भी उत्पन्न होती है, ठीक है भाई। तो इसमें आप पढ़ लीजिए नाभिक के न्यूट्रॉन के विघटन से, option D is the correct answer. तो अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर, और अगला प्रश्न है 52। तो देखिए, एक प्रोटॉन तथा एक इलेक्ट्रॉन को एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा जाता है, उन पर लगे विद्युत बल बराबर होंगे, बराबर होंगे या परिणाम बराबर होंगे, ठीक है, क्योंकि वो प्रोटॉन पर धनावेश है, इलेक्ट्रॉन पर ऋण आवेश है, तो सीधी सी बात है बी ज्यादा सही है ना। विद्युत बलों के परिमाण कैसे होंगे, बराबर होंगे, ठीक है। जो विद्युत बल लगेंगे दोनों के कारण बराबर लगेंगे, उनके परिमाण बराबर होंगे। तो अब अगला प्रश्न चलते हैं हम। देखिए, रेडियो एक्टिव नाभिक से बीटा कण के उत्सर्जन के साथ साथ ऊर्जा तथा संवेग संरक्षण के लिए एक अन्य कण भी उत्सर्जित होता है, जिसका विराम द्रव्यमान तथा आवेश दोनों ही शून्य होते हैं। इस कण को क्या बोलते हैं, अभी बताया था, एंटी न्यूट्रिनो, ठीक है, है ना। और अभी समीकरण भी आपको बताया था, तो उसमें option D is the correct answer, ठीक है। अब ध्यान रखना भाई, एंटी जो न्यूट्रिनो है इसका विराम द्रव्यमान शून्य होता है। इसका मतलब ये मत समझना कि इसमें ऊर्जा और संवेग नहीं होता है, ऊर्जा और संवेग इसमें होता है, ठीक है। और हाँ ध्यान। तो अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। तो देखिए प्रश्न संख्या है 54। When a nucleus is an atom undergoes a radioactive decay, the electronic energy levels of the atom. तो वो कह रहा है कि जब किसी परमाणु के नाभिक से रेडियो एक्टिव विकिरण उत्सर्जित होते हैं तो उसमें ऊर्जाओं के जो स्तर पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो सीधी सी बात है भाई, मैं वैसे ही बता देता हूं कि जब अल्फा या बीटा कण उत्सर्जित होंगे तो एनर्जी लेवल चेंज होंगे, लेकिन गामा से, गामा किरणों से कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। क्योंकि हम जानते हैं कि भाई क्यों फर्क पड़ेगा कि जब किसी नाभिक से अल्फा कण उत्सर्जित होता है तो उसकी द्रव्यमान संख्या 4 कम हो जाती है और उसका एटॉमिक नंबर 2 कम हो जाता है, ठीक है। लेकिन बीटा कण जब उत्सर्जित होता है तब उसका परमाणु क्रमांक 1 बढ़ जाता है और द्रव्यमान संख्या परिवर्तित नहीं होती है। लेकिन गामा किरण जब उत्सर्जित होती है किसी नाभिक से तो ना तो उसका परमाणु क्रमांक परिवर्तित होता है ना उसकी द्रव्यमान संख्या परिवर्तित होती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए बी को पढ़िए, changes for alpha and beta radioactivity, सही है, अल्फा और बीटा कण जब उत्सर्जित होंगे तो एनर्जी लेवल चेंज होगा, but not for gamma radioactivity. तो B is the correct answer. अब अगला प्रश्न देखें 55, heavy stable nuclei have more neutrons than protons. जब कोई भारी नाभिक होता है, भारी नाभिक का मतलब जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या ज्यादा होती है, अर्थात जिसकी द्रव्यमान संख्या बहुत ज्यादा होती है, तभी तो जितने भी रेडियो एक्टिव पदार्थ हैं उनकी द्रव्यमान संख्या सबकी ज्यादा है, है ना। This is because of the fact, ये किस तथ्य के कारण होता है भाई बताइए। भाई सीधी सी बात है, जब न्यूक्लियॉन्स की संख्या बहुत ज्यादा होगी तो प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच का जो कूलाम बल है अर्थात प्रतिकर्षण बल है वो बहुत ज्यादा हो जाएगा और इसके कारण वो नाभिक अस्थायी बन जाएगा। अब इसके स्थायित्व को बनाए रहे, अब नाभिक में इतनी जगह नहीं है क्योंकि नाभिक का घनत्व बहुत ज्यादा है, दस की घात सत्रह है प्रति मीटर क्यूब या घन मीटर, आ, मतलब इस कोटि का है। अब उसमें जगह ही नहीं है, ठीक है, अब जगह नहीं है तो उसका स्थायित्व बनाए रखने के लिए कुछ कण उससे उत्सर्जित होते हैं, ठीक है, और वो नाभिक किसी अन्य पदार्थ के नाभिक में परिवर्तित हो जाती है। तो अब हम पढ़ लेते हैं, देखिए heavy stable nuclei have more neutrons than protons, ठीक है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का अनुपात 1.5 या इससे अधिक होता है रेडियो एक्टिव्स के लिए।
प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, जैसे नहीं सॉरी मैं उल्टा कह गया, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का जो अनुपात है वो 1.5 या इससे अधिक होता है। ठीक है, किसके लिए? भारी नाभिकों के लिए, अर्थात रेडियो एक्टिव नाभिकों के लिए। तो neutrons are heavier than proton, ये नहीं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स तो लगभग इनका द्रव्यमान बराबर होता है। Electrostatic force between protons are repulsive, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि ज़्यादा होंगे भाई हैवी न्यू हैवी Nuclie के लिए तो क्या होगा, प्रोटॉन्स, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स ज़्यादा होंगे और नंबर ऑफ प्रोटॉन्स ज़्यादा होंगे तो उनके बीच जो रिपल्सिव फोर्स है अर्थात प्रतिकर्षण बल है, कूलाम बल जो कहलाता है, वो बहुत ज़्यादा होगा। ठीक है, तो nuclear forces between neutrons are weaker than the between protons, हाँ ये न्यूक्लियर फोर्सेस की बात नहीं हो रही है। और neutrons decay protons through the beta decay, ये कोई बात नहीं, तो B is the correct answer. अब देखिए 56, as an electron makes a transition from an excited state to the ground state, किसी उत्तेजित अवस्था से मूल अवस्था में लौटता है, of hydrogen like atom ion, ठीक है, तब क्या होता है, its kinetic energy increases but potential energy and total energy decreases. तो इसमें यही सही है भाई, जब किसी उत्तेजित अवस्था से वो मूल अवस्था में संक्रमित करता है कोई इलेक्ट्रॉन, तो उसकी गतिज ऊर्जा में तो वृद्धि होगी, लेकिन इनकी जो पोटेंशियल एनर्जी है अर्थात स्थितिज ऊर्जा है और उसकी जो टोटल अर्थात कुल ऊर्जा है वो घटेगी। ठीक है, तो A is the correct answer. अब देखिए 57 इस पे आ जाइए, देखिए ए nucleus. अब देखिए इसमें ज़्यादातर हम क्या करते हैं कि जो एटॉमिक नंबर है अर्थात परमाणु क्रमांक है इधर लिखते हैं और automic mass है अर्थात द्रव्यमान संख्या उसको यहाँ लिखते हैं इधर की साइड, लेकिन इसने इधर की साइड लिख दिया, कोई बात नहीं है। ये nucleus ये इसका मतलब इसकी पदार्थ क्या है, एक्स है, इसकी द्रव्यमान संख्या एम है और प्रोटोनों की संख्या इसमें एन है, एमिट्स वन alpha particles. ठीक है, तो अब देखिए जैसे ये लिखा हुआ है, मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ एक्स एन और ये एम, चलो ऐसे लिख देता हूँ। और अगर से alpha particle एमिट होगा, उत्सर्जित होगा, अल्फा कण जब निकलेगा तो इसकी जो द्रव्यमान संख्या है वो 4 कम होगी और प्रोटोनों की संख्या क्या होगी, 2 से कम, तो वो किसमें बदलेगा, एन माइनस टू और एम माइनस फोर में, फिर टू एच ई फोर। तभी तो आप देखिए लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड की तुलना करके देखिए, इनको ऐड करेंगे तो देखिए M minus four plus four M हो जाएगा और N minus two plus two करेंगे तो ये एन बच जाएगा। ठीक है, और उसके पश्चात क्या कर रहा है, अल्फा, पहले तो वन alpha particle, ठीक है, एंड टू बीटा पार्टिकल। और अब मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि जब किसी नाभिक से एक बीटा कण उत्सर्जित होता है तो उसकी जो परमाणु क्रमांक है या एटॉमिक नंबर है वो एक से बढ़ जाता है, तो दो बीटा पार्टिकल से वो दो बढ़ जाएगा, तो ठीक है दो बढ़ जाएगा, इसका मतलब ये एन हो जाएगा, ठीक है। इससे अगर मैं अब और निकालूं तो जैसे इसको तो हटा ही देते हैं, तो वो N plus minus two plus two हो जाएगा, ठीक है, और द्रव्यमान संख्या बदलती नहीं है, तो क्या हो जाएगा, वो नया पदार्थ बनेगा, क्या बनेगा, एक्स एन, क्योंकि परमाणु क्रमांक वही रहेगा। भाई दो कम हुआ अल्फा पार्टिकल्स के कारण, लेकिन उससे टू बीटा पार्टिकल भी निकल रहे हैं, तो द्रव्यमान संख्या तो नहीं बदलेगी, लेकिन परमाणु क्रमांक उसका दो बढ़ जाएगा दो बीटा पार्टिकल निकलने के कारण। तो एन माइनस टू में दो बढ़ाएंगे तो एन हो जाएगा, लेकिन द्रव्यमान संख्या तो वो alpha particle के कारण चार से पहले ही कम हो चुकी है, तो ये पदार्थ नया बनेगा, अर्थात एक्स इसका द्रव्यमान संख्या एम माइनस फोर और परमाणु क्रमांक कितने के एटॉमिक नंबर कितना है एन, तो ये बनेगा, तो C is the correct answer. अब चलते हैं हम अगले पर भाई, अट्ठावनवा प्रश्न देखिए, the particle emitted in the reaction. तब देखिए यहां देखिए लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड की तुलना करते हैं। अब मैं मान लेता हूं जो वो, चलो इसको लिख लेता हूं, थोरियम है भाई ये 90 और ये 234 और यहाँ 91 234 प्लस ये कोई वो है, इसको मैं मान लेता हूँ एक्स जेड ए। तो देखिए तुलना कीजिए left hand side right hand side की, तो 90 must be equal to 91 plus Z, तो इससे जेड का मान क्या हो गया भाई माइनस वन, अर्थात माइनस वन होगा। और देखिए अगर ऊपर से तुलना करें तो 234 बराबर द्रव्यमान संख्या के बराबर, देखिए तो बराबर क्या होगा 234 प्लस ए, इसका मतलब ए बराबर क्या है जीरो, ए बराबर क्या है जीरो। तो ऐसा पार्टिकल निकल रहा है जिसकी द्रव्यमान संख्या तो जीरो है और प्रोटॉन की संख्या अर्थात एटॉमिक जो नंबर है वो कितना है माइनस वन, वो कौन सा है बताइए, बीटा पार्टिकल। कौन सा है बीटा पार्टिकल, ठीक है, क्योंकि बीटा पार्टिकल को कैसे व्यक्त करते हैं माइनस वन बीटा जीरो, ठीक है। तो जेड का मान माइनस वन आ गया और ए का मान जीरो आ गया, तो एक्स की जगह क्या आएगा बीटा, तो B is the correct answer. आप देखिए Question number 59, choose the correct product of nuclear reaction. ठीक है, तो अब देखिए इसमें आपको बताना है कि प्रोटॉन निकला है, न्यूट्रॉन निकला है, ड्यूट्रॉन निकला है या इलेक्ट्रॉन निकला है। तो उसी तरह मैं इसको मान लेता हूँ जेड एक्स ए। ठीक है, तो अब देखिए लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड की तुलना कीजिए। पहले हम एटॉमिक नंबर की अर्थात परमाणु क्रमांक की बात करते हैं, तो देखिए सेवन प्लस जीरो बराबर सिक्स प्लस जेड, तो जेड बराबर क्या हो जाएगा, सेवन माइनस सिक्स बराबर वन। तो परमाणु क्रमांक क्या है इसका, एक है। अब, अब देखिए एटॉमिक नंबर पर आ जाइए, चौदह प्लस एक बराबर चौदह प्लस ए, तो देखिए चौदह से चौदह कट गया, तो ए बराबर एक, अर्थात ऐसा पार्टिकल निकल रहा है नाभिक से जिसका परमाणु क्रमांक एक है और द्रव्यमान संख्या भी एक है। ऐसा कौन है, प्रोटॉन है भाई, वन एच वन। तो वो पदार्थ कौन सा है, वन एच वन निकल रहा है, अर्थात इसको क्या बोलते हैं, प्रोटॉन। तो A is the correct answer. तो आप ऐसे प्रश्नों को हल कर लेंगे ना, कठिनाई तो नहीं है। अगर कोई कठिनाई हो तो आप निसंकोच कमेंट बॉक्स में और अपना कोई भी प्रतिक्रिया आपको अच्छा लग रहा है अच्छी लिखिए, बुरा लग रहा है मत लिखिए, <laughs> क्योंकि सकारात्मक सोच ही रखें और आप मुझे सुझाव दे सकते हैं। ये मजाक कर रहा हूँ। हाँ, एक बात जरूर मुझे अखरती है कि भाई सब्सक्राइबर बहुत हैं, लेकिन जब मैं वीडियो को देखता हूँ तो उसमें लगभग 80% वो लोग देखते हैं जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है। तो आपसे पहली बार कह दूं, अगर आपको ये अच्छा लग रहा है, वास्तव में अच्छा लग रहा है, मन से अच्छा लग रहा है, तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपको ऐसा लग रहा है यार ऐसे चैनल तो बहुत हैं, मत करिए, ठीक है, अपने दिल की आवाज़ सुनिए। और मैं प्रयास, देखिए एक समस्या भी हो जाती है कि मैं जब भी प्रयास करता हूँ रेगुलर आपको वीडियो बनाऊं, ठीक है, बिना किसी उसके, क्योंकि मुझे पता है चैनल कौन से चलते हैं, या तो ब्लॉगिंग वाले चलते हैं जो यात्रा वाले होते हैं, या भक्ति संगीत वाले होते हैं, या जो म्यूजिक वाले होते हैं वो चलते हैं, या ऊटपटांग जो चीज़ें जो अफवाह फैलाते हैं वो चलते हैं। उनके सब्सक्राइबर इतने होते हैं, मिलियंस में होते हैं, और एक घंटे के बाद ही उनके व्यूज़ मिलियंस में पहुंच जाते हैं। उनसे तो कुछ आय यूट्यूब से हो सकती है, हम जैसे को कुछ भी नहीं होती। और आप माने या ना माने, दस साल से ज़्यादा हो गए मुझे ये चैनल चलाते हुए, एक पैसा मैंने यूट्यूब से अभी तक नहीं लिया है। तो आप ये मत सोचिए कि मैं किसी आर्थिक लाभ के लिए इन वीडियो को बनाता हूँ, केवल आत्म प्रशंसा के लिए। मैं आप लोगों के लिए कुछ काम आ सकूँ, हिंदी मीडियम के कुछ छात्रों के कुछ, अगर मैं दस बीस के भी काम आ गया तो अपना जीवन सफल ही मानूंगा। तो चलिए अब बिना देर किए अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न संख्या साठ, समान तत्व के परमाणुओं का समान होगा। देखिए एक कोई तत्व है, तत्व किसे कहते हैं? ऐसा पदार्थ जिस जो एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना होता है, और एक ही प्रकार के परमाणु है तो उनका परमाणु क्रमांक समान होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आधुनिक आवर्त सारणी में भाई सभी तत्वों को उनके परमाणु क्रमांक के क्रम में, बढ़ते क्रम में जमाया गया है। ठीक है, तो पर, समान परमाणु क्रमांक के जितने भी तत्व हैं समस्थानिक हो सकते हैं भाई, वो एक ही ग्रुप में आएंगे, एक ही जगह आएंगे। ठीक है, तो समान तत्व के परमाणु का क्या समान होना आवश्यक है? परमाणु संख्या। ठीक है, तो बी, इसको ए मान लें, इसको बी मान लें, तो this is the correct answer. तो अब अगला प्रश्न देखिए, रेडियोधर्मी पदार्थ से दो बीटा कण है, बीटा के स्थान पर इसने इलेक्ट्रॉन लिख दिया, एक ही बात है। बीटा कण क्या है? तीव्रगामी इलेक्ट्रॉन तो है ही, तथा एक अल्फा कण निकलने पर बनेगा। भाई क्या बनेगा? देखिए, कोई मैं लिख देता हूं, कोई नाभिक है, उसको जेड एक्स ए, ठीक है, इससे एक अल्फा कण निकला तो देखिए क्या बन जाएगा, Z minus two X A minus four, द्रव्यमान संख्या चार से कम हो जाएगी, किसके कारण? अल्फा कण निकलने के कारण, और प्रोटॉनों की संख्या दो कम हो जाएगी। अब इससे दो बीटा कण और निकलें, ठीक है, दो बीटा कण और निकलें तो क्या होगा कि परमाणु क्रमांक दो बढ़ जाएगा। एक बीटा कण उत्सर्जित होने से परमाणु क्रमांक एक बढ़ जाता है। तो देखिए दो बीटा कण है, इसलिए क्या हो जाएगा भाई, x वापस z minus two में दो जुड़ जाएंगे तो क्या हो जाएगा z, और द्रव्यमान संख्या परिवर्तित नहीं होगी। ठीक है, तो x minus four A minus, ठीक है, तो बन जाएगा z x A minus four. ठीक है, तो अब इसको क्या कहेंगे, देखिए ये मूल नाभिक था जेड एक्स ए, मूल नाभिक क्या है जेड एक्स ए, बन क्या गया Z X A minus four. तो यहां परमाणु क्रमांक समान है, द्रव्यमान संख्या अलग अलग है, क्या बन गया बताओ? ऐसे पदार्थ, पदार्थ एक ही है एक्स, देखिए एक ही तत्व के वे परमाणु जिनके परमाणु क्रमांक समान हो लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न हो, द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न है, परमाणु क्रमांक समान है, न्यूट्रॉन्स की भिन्नता है, वो क्या है समस्थानिक। आगे ही परिभाषा याद, तो वो क्या बन जाएंगे भाई समस्थानिक। तो ध्यान रखना, यदि किसी नाभिक से एक अल्फा कण और दो बीटा कण उत्सर्जित होते हैं तो उस पदार्थ का क्या बनेगा समस्थानिक आइसोटोप या आइसोप्रोटोन। तो अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। देखिए 62, नाभिकीय अभिक्रिया, देखिए जेड एक्स से, तो देखिए जेड प्लस और ये बन रहे हैं, तो क्रम से उत्सर्जित कण या विकिरण है, तो हमें पहचानना है कि कौन सा अल्फा कण है, कौन सा बीटा कण है, कौन सा गामा कण इसमें से निकल रहा है। तो देखिए पहले पे ध्यान रखिए, जेड एक्स ए परमाणु क्रमांक एक बढ़ रहा है, द्रव्यमान संख्या एक ही ए है, अर्थात द्रव्यमान संख्या नहीं बढ़ रहा है, तो पहला कण तो कौन सा है, बीटा कण, ठीक। दूसरा देखिए, दूसरे में क्या हो रहा है, Z minus one, अर्थात देखिए जेड प्लस वन से जेड माइनस वन हो गया, इसका मतलब दो कम हो गया और द्रव्यमान संख्या चार कम हो गई। ये कब होता है, जब नाभिक से अल्फा कण उत्सर्जित हो। तो दूसरा कण कौन सा उत्सर्जित हो रहा है, अल्फा, क्योंकि अल्फा कण उत्सर्जित होते समय परमाणु संख्या है एटॉमिक नंबर दो कम हो जाता है, तो जेड प्लस वन में से दो कम होगा तो क्या हो जाएगा, जेड माइनस वन। देखिए जेड माइनस वन हो गया, द्रव्यमान संख्या चार कम हो जाती है, क्योंकि अल्फा कण क्या होता है, टू एच ई फोर, द्रव्यमान संख्या चार कम होगी, परमाणु क्रमांक दो कम होगा, तो दूसरा अल्फा कण हो गया। फिर क्या है देखिए सेम हो रहा है, ये जैसा है ऐसा ही, इसका मतलब अगली कौन है, गामा, क्योंकि हम जानते हैं किसी नाभिक से गामा जब किरणें उत्सर्जित होती हैं तो ना तो परमाणु क्रमांक बदलता है, एटॉमिक नंबर बदलता है, ना automic mass, ना द्रव्यमान संख्या। तो द्रव्यमान संख्या भी नहीं बदली, ठीक है, और एटॉमिक नंबर भी नहीं बदला, तो कौन सी ये हो गई। तो देखिए क्रम क्या होना चाहिए, बीटा अल्फा गामा। तो बीटा अल्फा गामा कहाँ है, बीटा अल्फा गामा, तो four is the correct answer, ठीक है, या डी कहते हैं, वो तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है भाई। अगला प्रश्न देखते हैं, अगर एक्स किसी तत्व को प्रदर्शित करता है तो एक्स पी क्यू और पी एक्स आर दर्शाते हैं। तो देखिए मैंने बताया ना समस्थानिक ज्ञात करने का सबसे तरीका क्या है, समस्थानिक एक ही तत्व के होते हैं, जैसे हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक हैं, one H one, one H two, one H three, protium, deuterium और ट्रिटियम जिनको बोलते हैं, क्लोरीन के दो हैं, ऑक्सीजन के तीन हैं। तो इसी तरह अब देखिए ये एक्स पी क्यू और अब देखिए ये हैं, इन दोनों के भाई तत्व समान हैं तो समस्थानिक ही होंगे, सीधी सी बात है। और समस्थानिक की और क्या पता लग गया कि पी पी अर्थात दोनों में प्रोटॉनों की संख्या, एटॉमिक नंबर भी समान है, द्रव्यमान संख्या इसकी क्यू है, इसकी आर है, तो प्रोटॉनों की संख्या समान, द्रव्यमान संख्या अलग अलग हो तो वो क्या कहलाएंगे, एक दूसरे के समस्थानिक कहलाएंगे। तो ये क्या है, समस्थानिक। तो third is the correct answer, अर्थात सी इसमें सही उत्तर हो जाएगा भाई। अगला प्रश्न देखते हैं, यदि एक अल्फा छः के बाद दो बीटा छः हो जाए, अभी बताया था भाई, एक अल्फा कण निकल जाए, दो बीटा कण निकल जाए तो वे समस्थानिक समस्थानिक पर प्रश्न तो पढ़ लें आगे। से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, छह होकर नाभिक से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं, हाँ, तो परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक तो बदलेगा ही नहीं, क्यों भाई? तो जैसे मैंने अभी बताया ना, जेड एक्स ए कोई मूल नाभिक था, इससे अल्फा कण जब निकला तो प्रोटॉनों की संख्या दो कम हो जाएगी, जेड माइनस टू एक्स, और द्रव्यमान संख्या चार कम हो जाएगी। अब इससे दो बीटा कण निकलेंगे, दो बीटा कण निकलने से क्या होगा, परमाणु क्रमांक दो बढ़ जाएगा, अर्थात इसमें दो जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा कि भाई दो बीटा कण निकल रहे हैं तो Z minus two plus two अर्थात जेड हो जाएगा एक्स, और द्रव्यमान संख्या बदलती ही नहीं है, ठीक है। तो परमाणु क्रमांक दो से बढ़ेगा, चार से घटेगा, दो से, परमाणु क्रमांक पहले कितना था जेड, अब भी कितना है जेड, अपरिवर्तित रहेगा। Four is the correct answer, ठीक है। तो सरल है ना, समझ में आ तो रहे होंगे। चलिए अगला प्रश्न, एक रेडियो एक्टिव नाभिक बीटा कणों के उपरांत गामा किरणें उत्सर्जित करता है। बीटा किरणों से क्या फर्क पड़ेगा, परमाणु क्रमांक एक बढ़ जाएगा। गामा किरणों से क्या फर्क पड़ेगा, कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा, ना तो परमाणु क्रमांक में परिवर्तन होगा ना द्रव्यमान संख्या में परिवर्तित होगा। तो नवीन नाभिक की परमाणु संख्या, परमाणु संख्या किसको बोलते हैं, परमाणु क्रमांक को ही बोलते हैं, एटॉमिक नंबर को। क्या फर्क पड़ेगा भाई, एक बढ़ेगी। देखिए एक रेडियो एक्टिव नाभिक बीटा कणों के उपरांत गामा किरणें उत्सर्जित होता है, एक बीटा और एक गामा किरण उत्सर्जित हो रही है, तो परमाणु संख्या एक बढ़ जाएगी, ठीक है। किसके कारण, बीटा कण के उत्सर्जन के कारण। गामा कण के उत्सर्जन का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। तो एक दो से अधिक हो जाती है बीटा कण उपरांत गामा, तो वही रहती है परमाणु संख्या, एक कम हो जाती है, उपरोक्त में से कोई नहीं, सही है। तो अब देखिए हम सोच रहे थे कि यार कि इसमें से कोई सही नहीं है, पर चौथा ऑप्शन तो देखिए, इसलिए ध्यान रखना भाई परीक्षा के समय चारों ऑप्शनों को बड़ा ध्यान से पढ़ना है आपको। देखो चक्कर पड़ गया ना, तो देखिए ना तो पहला सही है, ना दूसरा सही है, ना तीसरा सही है, क्योंकि परमाणु संख्या तो एक से बढ़ेगी। तो four is the correct answer, क्योंकि इसमें तीनों ही सही नहीं है, तो उपरोक्त में से कोई नहीं, तो चार, ठीक है, करेक्ट आंसर है। छियासठवां प्रश्न देखिए, इसमें दो प्रश्न है। अब यहां देखिए भाई, X thirty nine and eighty nine, यहाँ तो देखिए एक्स और वाई अलग अलग हैं तो ये समस्थानिक तो हो ही नहीं सकते, तो समस्थानिक तो पहले ही नहीं है भाई। समभारिक, समभारिक में क्या है, द्रव्यमान संख्या बराबर होती है, तो समभारिक भी नहीं है क्योंकि इसका द्रव्यमान संख्या कितनी है 89, इसकी 91 है, तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया भाई। सम न्यूट्रॉनिक, न्यूट्रॉन निकाल के देख लेते हैं भाई, 89 में से 39 घटाइए तो इसमें न्यूट्रॉन हो गए 50, ठीक है, और इसमें 91 से 41 घटाइए तो 50, तो न्यूट्रॉन दोनों में समान है भाई, तो ये कैसे हो गए समन्यूट्रॉनिक, तो third is the correct answer. समावयवी क्यों नहीं है, समावयवी तो एक ही नाभिक के दो होते हैं, ठीक है भाई, जिनके प्रोटॉनों की संख्या बराबर, न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर, अर्थात द्रव्यमान संख्या, मतलब द्रव्यमान संख्या और ये सब कुछ बराबर होता है, लेकिन उनकी रेडियो एक्टिव जो गुण है वो अलग-अलग होते हैं, ठीक है। तो समावयवी में तो ये दोनों एक जैसे होने चाहिए थे, ठीक है, तब समावयवी ये होते, तो फोर तो हो ही नहीं सकता, तो इसमें सी कहें या नंबर थर्ड कहें इज the correct answer. अब चलते हैं इसमें आ, इसका सेकंड भाग दे लेते हैं कि एक्स और ये भी अलग-अलग है, तो समस्थानिक तो ये भी नहीं होगा भाई, ठीक है। समस्थानिक में दोनों देखिए मूल तत्व एक्स है और ये भी, क्योंकि एक ही तत्व के होते हैं समस्थानिक, ध्यान करना, समस्थानिक क्या होते हैं, एक ही तत्व के, तो यहाँ एक्स है तो यहाँ भी एक्स होना चाहिए। अब देखिए इसमें क्यू है, इसमें आर है, तो परमाणु क्रमांक भी समान नहीं है, पी पी परमाणु क्रमांक समान नहीं है, द्रव्यमान संख्या बराबर है, द्रव्यमान संख्या बराबर है, तो वो क्या होंगे, समभारिक। क्या है, समभारिक, अर्थात जिनकी द्रव्यमान संख्या बराबर हो लेकिन प्रोटॉनों की संख्या बराबर नहीं हो। सीधी सी बात आप देखिए कि Z one is not equal to Z two, लेकिन ए वन बराबर ए टू है, तो सीधी सी बात है न्यूट्रॉनों की संख्या कैसे निकालेंगे, इसमें से इसको घटाई, इसमें से इसको घटाई, तो सीधी सी बात है न्यूट्रॉनों की संख्या भी समान नहीं होगी, तो A one minus Z one अर्थात न्यूट्रॉनों की संख्या पहली नाभिक में वो बराबर नहीं होगी A two minus Z two, ठीक है। तो ये किसके उदाहरण है भाई, समभारिक के, तो ऑप्शन तीन ही इसमें सही है। आइसोमर समावयवी क्यों नहीं होंगे, आइसोमर के लिए मैंने अभी बताया था एक ही नाभिक होता है वो, उसकी द्रव्यमान संख्या भी वही होगी, ठीक है, और परमाणु क्रमांक भी वही होगा, तो यहां तो परमाणु क्रमांक अलग है, तो समावयवी समान अवयव बिल्कुल, केवल रेडियोएक्टिवता में अंतर होता है, ठीक है, देखने में कोई अंतर नहीं होता, केवल विकिरण उत्सर्जन की जब बात आती है तब वो अलग अलग लगते हैं, तो आइसोमर भी इसमें नहीं हो सकता, ठीक है, समस्थानिक हो ही नहीं सकता, तो third is the correct answer. अब कुछ प्रश्न भाई, मैंने आंसर उनके लिख दिए और फटाफट हम आपके साथ इनका क्विक रिवीजन करते हैं। देखिए तो देखिए, when Dalton's atomic theory published, मैंने पहले वीडियो में बताया था कि डाल्टन की जो एटॉमिक थ्योरी आई थी वो 1803 में आई थी, उन्होंने इसको खोज लिया था, लेकिन पब्लिश होने में पाँच साल और लग गए थे। तो ये कब? 1808 में, ठीक है। डाल्टन की जो परमाणु थ्योरी थी, परमाणु सिद्धांत था डाल्टन का, वो 1808 में पब्लिश हुआ था, ठीक है, याद रखना। Atoms are neither be created nor destroyed in chemical reactions, who said? J J sorry, जो डाल्टन थे, उन्होंने ये बताया था कि भाई परमाणु को ना तो किसी रासायनिक अपक्रिया से या किसी भौतिक अपक्रिया के द्वारा, मतलब भौतिक या रासायनिक अपक्रियाओं के द्वारा ना तो नष्ट किया जा सकता है, ना इसको क्रिएट किया जा सकता है, ठीक है। अर्थात ये अविभाज्य कण है, किसी पदार्थ का वह सूक्ष्म कण जो अविभाज्य हो और उस पदार्थ के समस्त गुण रखता हो, परमाणु कहलाता है। ये इस थ्योरी की विशेषता थी, ठीक है भाई। इंडिविजुअल अर्थात अविभाज्य कण, किसी पदार्थ का अविभाज्य कण जिसका और विभाजन ना किया जा सके, ये 1808 की बात है भाई। उसके बाद तो परमाणुओं का बहुत से कणों में विभाजन हो गया, धीरे धीरे शोध हो। तो सबसे पहले तो हमारे ऋषि कणाद ने ईसा से 500 वर्ष पहले इसको बता दिया था, पर चूंकि हमारे भाई अंग्रेजों के गुलाम थे हम, तो वो प्रकाशित नहीं हो पाई उन चीज़ों में। फिर चलो जाने दो। अब बात करते हैं हम, देखिए थर्ड और फोर्थ प्रश्न की। Based on which theory we known that matter consist of indivisible atom at first? किस सिद्धांत के आधार पर हमने जाना था कि पदार्थ अविभाज्य परमाणुओं से मिलकर बने, ऐसे कणों से मिलकर बने होते हैं जिनका और विभाजन संभव नहीं है, इंडिविजुअल जिसका विभाजन ना किया जा सके। वो किसने बताया था? डाल्टन थ्योरी इन ईयर 1808, 1808, ठीक है, अभी इसकी चर्चा हो ही चुकी है। Which particles are called fundamental particle in atomic structure? परमाणु की जो संरचना होती है उसमें फंडामेंटल है ना, मूल कौन कहलाते हैं भाई, मूल कण कौन कौन से कहलाते हैं मुख्य? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ठीक है। मूल कण तो और भी हैं है ना, फोटोन है, न्यूट्रॉन हो, एंटी न्यूट्रॉन हो, मेसॉन, पाई मेसॉन जो है ना, प्लस धन में और ऋण में बहुत हैं, पर जो ये फंडामेंटल ये तीन ही कहलाते हैं, कौन से? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन।
तो देखिए अगला प्रश्न 68, हु वाज, सॉरी ये बात गलत है, हु डिस्कवर्ड इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉम्सन। कब की थी? अठारह सौ सत्तानवे में, ठीक है, याद रखना भाई। From which rays electron was discovered, cathode किरणों से इनकी खोज की थी। तो जे जे थॉम्सन ने क्या किया था कि एक विद्युत विसर्जन नली में बहुत दाब कम कर दिया था, दस की घात माइनस तीन एम एम से दस की घात माइनस चार एम एम पारे के दाब के बराबर विद्युत विसर्जन नली में, अर्थात उसके अंदर की संपूर्ण गैस को निकाल लिया था और बहुत ज़्यादा उच्च विभव लगाया था। तो उसने देखा था कि विद्युत विसर्जन नली में मतलब कम दाब, बहुत अल्प दाब और उच्च विभव पर उसने देखा कि कैथोड से एनोड की तरफ एक प्रकार की किरणें चल रही हैं, ठीक है। उन किरणों को उन्होंने कैथोड किरणें कहा, बाद में ये ऋणावेशित कण सिद्ध हुई। इस तरह से इलेक्ट्रॉन की खोज हुई थी भाई। Television pictures tube are made of which ray tube? Television की जो आ, पिक्चर ट्यूब होती है वो किस किरणों पर या किन किरणों के सिद्धांत पर कार्य करती हैं, वो किन पर? कैथोड रे ट्यूब, कैथोड किरणों के आधार पर ही भाई कार्य करती हैं। अब 69 में ये कुछ लिख दिया है इलेक्ट्रॉन से संबंधित, आप थोड़ा सा इसका रिवीजन करा देता हूँ। इलेक्ट्रॉन की खोज जैसे अभी बताया था जे जे थॉम्सन ने अठारह सौ सत्तानवे में की थी भाई, कैथोड किरणों के माध्यम से। चार्ज इस पर कितना होता है? ऋणावेश होता है, ठीक है, कितना? 1.6 टेन की पावर माइनस उन्नीस कूलाम, ये कूलाम है भाई सी। मास इसका जो द्रव्यमान होता है नाइन, अरे ये गलत लिखा हुआ है, तेरह नहीं है भाई, थर्टी वन है। इसका मास ऑफ इलेक्ट्रॉन तो एम ई कितना होता है? नाइन पॉइंट वन टेन की power minus thirty one kilogram, ठीक है भाई। Specific charge E by M, E by M ratio अगर हम निकालें तो देखिए ई का मान क्या होता है? One point six into ten की माइनस उन्नीस कूलाम, ठीक है भाई। और मास हो गया nine point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन इतने कूलाम और ये किलोग्राम, ठीक है, मास। तो ये आ जाएगा लगभग ये आ जाएगा one point seven six into ten की पावर, जैसे इसमें आ, क्या लिखा हुआ है माइनस आठ, तो ये माइनस ग्यारह आ जाएगा कई में कूलाम प्रति किलोग्राम में, और अगर ग्राम में बदलेंगे तो माइनस आठ आ जाएगा, ठीक है, ये इसमें हो जाएगा। अब चलिए प्रोटॉन की बात करें तो प्रोटॉन के मामले में थोड़ा सा आपको सावधानी रखनी है। बात क्या है कि प्रोटॉन की खोज किसने की थी? हु, ये बात पता नहीं कैसे राइटिंग मिस्टेक है भाई। तो who discovered proton? E Goldstein ने। एक्चुअल में क्या किया था, जब जे जे थॉम्सन ने कैथोड किरणों के माध्यम से और इलेक्ट्रॉन की खोज की थी, तो उसी समय उसने विद्युत विसर्जन नली में, इन गोल्डस्टीन महोदय ने क्या किया था कि विद्युत विसर्जन नली में छिद्रयुक्त कैथोड ले लिया। तो अल्प दाब और उच्च विभव पर एनोड से कैथोड की तरफ भी एक प्रकार की किरणों का प्रवाह पाया गया, जिन्हें कैनाल किरणें नाम दिया गया। ठीक है, ये प्रयोग किसने किया था? गोल्डस्टीन ने अठारह सौ छियासी में। ठीक है, लेकिन ये इनको उन्होंने नाम नहीं दिया था प्रोटॉन, सही बात है, उन्होंने केवल इनको क्या कहा था, धन किरणें अर्थात धनावेशित किरणें से निकल रही, क्योंकि एनोड से निकल रही थी, तो इसको एक्चुअल में नाम दिया था रदरफोर्ड ने। किसने दिया नाम दिया था? रदरफोर्ड ने। ठीक है भाई, तो from which rays proton was discovered, canal किरणें, जैसा मैंने अभी बताया था भाई। और अब बात करते हैं, चलो ये आ जाता है कि protons name was given by which scientist. Proton का नाम किस साइंटिस्ट ने दिया था? रदरफोर्ड ने अभी बताया था। तो ध्यान रखना भाई, किसने खोजा था? गोल्डस्टीन ने। प्रोटॉन को नाम किसने दिया? रदरफोर्ड ने। चार्ज ऑफ प्रोटॉन, भाई जितना इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है उतना ही प्रोटॉन पर आवेश होता है, फर्क माइनस और प्लस का है, तो प्रोटॉन पर धनावेश होता है 1.6 point six into ten की पावर माइनस उन्नीस coulomb. Mass of proton, proton का द्रव्यमान कितना होता है? 1.6 सेवन है ना, तो 1.673 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम। ठीक है, और न्यूट्रॉन का कितना होता है उसको भी याद रख लेना। तो देखिए न्यूट्रॉन आ ही गया जिसकी हम चर्चा कर रहे थे। देखिए तो न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? चैडविक ने 1932 में। बेरिलियम कैसे की थी? उन्होंने बेरिलियम के नाभिक पर अल्फा कणों की बौछार की थी। ठीक है, तो उसने देखा कि बहुत उच्च ऊर्जा की किरणें निकल रही हैं, तो पहले तो उसने सोचा था कि ये गामा किरणें हैं, लेकिन बाद में प्रयोगों से देखा कि भाई ये गामा किरणें नहीं है, क्योंकि गामा किरणों का तो ना कोई मास होता है, कोई उसमें द्रव्यमान होता ही नहीं है, लेकिन इसका द्रव्यमान था। तो इन आवेश रहित किरणों को, क्योंकि आवेश रहित गामा किरणें भी होती हैं, न्यूट्रॉन भी हैं, तो उन्होंने न्यूट्रॉन नाम दिया था। और उसका समीकरण भी आपको जैसे याद होगा, मैं लिख देता हूँ, फोर बेरिलियम और ये नाइन, तो two H E four alpha कणों की बौछार की थी, तो क्या बना था? Six C twelve plus zero N one. ठीक है, ये न्यूट्रॉन की खोज हुई थी।
अब चार्ज है ही नहीं इसमें भाई, कोई चार्ज नहीं, आवेश रहित कण है। मास प्रोटॉन के मास के लगभग बराबर होता है, है ना। प्रोटॉन का मास होता है one point six seven three into ten की पावर माइनस सत्ताईस और इसका जो एग्जैक्ट होता है वो है one point six seven five into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम। इसका मतलब न्यूट्रॉन का जो द्रव्यमान है वो प्रोटॉन के द्रव्यमान से जरा सा अधिक है, ठीक है। और अब अगली बात करते हैं, इसी में देख लेते हैं कि who discovered, who discovered positron. Positron की खोज एंडरसन ने 1932 में की थी भाई। और ये पॉजिट्रॉन है, पॉजिटिव, पॉजिट्रॉन में पॉजिटिव चार्ज होगा इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर, ई प्लस इसको व्यक्त करते हैं, and its mass equal to electron, उसका जो द्रव्यमान है इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान के बराबर होता है भाई। अब 73 देखिए कि anti proton is, anti proton क्या है? प्रोटॉन का एंटी कण है, antiparticle है, ध्यान रखना, ठीक है। और antiparticle के बारे में मैंने बताया ही था कि ऐसे कण जिनका द्रव्यमान स्पिन प्रतिचक्रण जिसको बोलते हैं, और आ, ये तो मूल कण के समान हो लेकिन चुंबकीय अवस्था या और अन्य गुण उसकी विपरीत हो तो वे एक दूसरे के क्या कहलाते हैं, प्रतिकण कहलाते हैं। और जब मूल कण और उसका प्रतिकण एक दूसरे के पास आते हैं तो वो एक दूसरे को आ, क्या कर दे, नष्ट कर देते हैं, लेकिन ऊर्जा जरूर उत्पन्न होती है। जैसे आ, एंटी प्रोटॉन पास में आए किसके, आ, तो मैं प्रोटॉन के पास या सीधी कहें, आ, तो ये पॉजिटिव और ये ई नेगेटिव, तो एच न्यू और एच न्यू ऊर्जा उत्पन्न होती है। तो एंटी प्रोटॉन क्या है? The anti particle of proton, its charge is minus, ठीक है भाई, and its mass is equal to the proton mass, मतलब इसका जो द्रव्यमान है प्रोटॉन के बराबर होता है, लेकिन आवेश इलेक्ट्रॉन के आवेश के बराबर होता है, क्योंकि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन एक दूसरे के विपरीत आवेश रखते हैं। और ये किसका प्रतिकण है? प्रोटॉन का, एंटी प्रोटॉन। तो अब देखिए, in which element does not possess any neutrons, किसमें ऐसा कौन सा नाभिक है जिसमें कोई न्यूट्रॉन नहीं होता, और वो कौन सा है? वन एच वन, और इसका नाम क्या है? प्रोटियम। इस समस्थानिक को क्या बोलते हैं? प्रोटियम, क्योंकि इसमें केवल एक प्रोटॉन है, इसी कारण इसकी द्रव्यमान संख्या भी एक है। न्यूट्रॉनों की संख्या इसमें क्या है? जीरो है। और दूसरा हाइड्रोजन का समस्थानिक याद है आपको, वन एच टू ड्यूटेरियम, और वन एच थ्री तीसरा है ट्रिटियम। हु इज, अगला प्रश्न, who is consider as the originator of modern atomic theory? John Dalton, ठीक है।
आप देखिए, अच्छा अच्छा, तो कुछ प्रश्नों को पहले ले लेते हैं। Which atoms are non reactive atoms, किसके अणु या परमाणु अक्रिय होती हैं? तो अक्रिय गैसों के, अक्रिय गैस कौन कौन सी? Noble gas, helium, neon, argon, xenon, ठीक है, ये सब अक्रिय गैसें हैं। Which is the smallest atom, helium जो एटम है, हीलियम का जो नाभिक है वो सबसे छोटा होता है भाई, और इसकी जो रेडियस है वो दी हुई है बत्तीस इंटू टेन की पावर माइनस बारह मीटर, ठीक है। Which is the largest atom, caesium का सबसे बड़ा परमाणु किसका है? सीजियम का, और इसकी रेडियस भी दी हुई है, ठीक है, दस की घात माइनस बारह है उसकी उसमें, लेकिन दो सौ पच्चीस है और यहाँ कितना है? बत्तीस। न्यूट्रिनो एंड एंटी न्यूट्रिनो है, एक दूसरे के प्रतिकण है ये, ठीक है, antiparticle है। एनर्जी एंड मोमेंटम, दोनों में एनर्जी और मोमेंटम होता है, but they have not rest mass, लेकिन इनका विराम द्रव्यमान शून्य होता है, ठीक है। न्यूट्रिनो और एंटी न्यूट्रिनो दोनों की क्या विशेषता है? इनमें ऊर्जा होता है और संवेग होता है, लेकिन दोनों का विराम द्रव्यमान क्या होता है? शून्य होता है, विराम द्रव्यमान। लेकिन गतिक अवस्था में, जैसे फोटोन वाली बात है ना, विराम द्रव्यमान शून्य होता है, लेकिन गतिक अवस्था में इसमें संवेग होता है, और संवेग तभी होगा, संवेग बराबर क्या होता है? एम इंटू we, अर्थात द्रव्यमान गुणा वेग। इसका मतलब गतिक द्रव्यमान होता है इसमें। एक और बात है कि बेसोन को जान लेते, बेसोन क्या होता है? मेसोन प्लस फोटोन, इन दोनों को सम्मिलित रूप में क्या बोलते हैं? बेसोन कण। तो meson plus photon that is boson कण। और अब देखिए ये आ जाते हैं, इस प्रश्न को ध्यान से देखिए। Who propose that in atom the negative and positive charges are equal in magnitude? कि सबसे पहले किसने बताया था कि किसी परमाणु में धनावेश और ऋणावेश समान मात्रा में होता है? ये किसने बताया था भाई? थॉमसन ने बताया था। थॉमसन का जो परमाणु मॉडल है ना, वो बहुत पहली थी जिन्होंने परमाणु को एक मॉडल के रूप में प्रस्तुत किया था। परमाणु को एक मॉडल के रूप में प्रस्तुत करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? थॉमसन, ठीक है। और थॉमसन के परमाणु मॉडल का नाम क्या है? Thomson's plum pudding model. उन्होंने क्या बताया था कि परमाणु को 10 की घात माइनस दस मीटर त्रिज्या का एक गोला मानते हुए उन्होंने बताया था कि परमाणु का समस्त धनावेश इस गोले के अंदर समान रूप से वितरित होता है और इसमें इलेक्ट्रॉन उसी तरह लगे होते हैं जैसे तरबूज में बीज या आ, जो ये मिठाई होती है जिसमें प्लम नामक फल उसमें लगे होते हैं, या हमारे बूंदी के लड्डू में इलायची या आ, काली मिर्च लगी होती है, उसी तरह उसमें लगे होते हैं। अर्थात धनावेश की पृष्ठभूमि में इलेक्ट्रॉन या ऋण कण उसमें लगे होते हैं, जिससे परमाणु उदासीन हो जाए। जितना धनावेश होता है उतना ही ऋणावेश होता है। लेकिन यहीं थोड़ी सी वो गलती थी कि यार धनावेश में ऋणावेश के कण कैसे एक दूसरे को निरावेशित किए बिना रह सकते हैं। कई कमियां रह गई थी जिनकी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, जिसमें सभी परमाणुओं के जो मॉडल हैं उनको लेकर हम विस्तृत चर्चा करेंगे कि परमाणु मॉडल क्या है, उनकी विशेषताएं क्या हैं, कमियां कौन-कौन सी रह गई और इन कमियों को किसने सुधारा। तो विस्तृत रूप से चर्चा अलग से करेंगे। फिलहाल हम आगे चलते हैं। From which model we know that neutron placed in the centre of an atom. किस प्रयोग के द्वारा हमने जाना था, किस मॉडल के द्वारा जाना था? रदरफोर्ड के प्रकीर्णन प्रयोग के द्वारा था। तो Rutherford atomic model in 1911, 1911 में जो उन्होंने दिया था, ठीक है, कि परमाणु का समस्त धनावेश एक अत्यंत सूक्ष्म स्थान में केंद्रित होता है जिसे नाभिक नाम दिया गया। From which model we know that the electrons revolve round the nucleus in well defined orbits of an atom. सबसे पहले रदरफोर्ड ने ये बताया था कि परमाणु का समस्त द्रव्यमान एक सूक्ष्म स्थान में केंद्रित होता है जिसे नाभिक कहते हैं, और इलेक्ट्रॉन जो ऋणावेशित कण हैं वो नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। ये सबसे पहले किसने बताया था? रदरफोर्ड ने। किसने? रदरफोर्ड ने। कौन से सन में? 1911 में। आप चलते हैं आगे। What is atomic number Z? आप जानते हैं एटॉमिक नंबर या परमाणु क्रमांक क्या है? किसी नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या, अर्थात किसी नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या कितनी है वो उसका एटॉमिक नंबर कहलाता है, उसका परमाणु क्रमांक कहलाता है, है ना। और जितना परमाणु क्रमांक होता है, जितने प्रोटॉन होते हैं उतनी संख्या में इलेक्ट्रॉन होते हैं। वही तो है, proton number in a atom is called atomic number which is equal to the electron number. ठीक है, जितने प्रोटॉन होंगे उतने इलेक्ट्रॉन होंगे। What is mass number of atom? Mass number द्रव्यमान संख्या क्या है? किसी नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या का योग होता है भाई। P plus N, P proton है और एन न्यूट्रॉन है। अब आ जाइए कि what is isotope an element, इसकी चर्चा बहुत ज्यादा होगी। आइसोटोप मतलब समस्थानिक क्या है? तो एक ही तत्व के वे परमाणु या नाभिक जिनकी द्रव्यमान संख्या अलग-अलग हो लेकिन परमाणु क्रमांक समान हो, having same number of protons, ठीक है, और इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉनों की संख्या बराबर हो but differ in number of neutrons, लेकिन न्यूट्रॉन्स की भिन्नता हो। भाई परमाणु क्रमांक बराबर है, द्रव्यमान संख्या अलग-अलग है, तो द्रव्यमान संख्या अलग-अलग कैसे होगी? जब न्यूट्रॉन्स की संख्या अलग-अलग होगी। तो हुज आइसोटोप is deuterium, deuterium किसका समस्थानिक है? हाइड्रोजन का। पहले को प्रोटियम बोलते हैं वन एच वन को, वन एच टू जो दूसरा है उसको ड्यूटेरियम बोलते हैं, ड्यूटेरियम, ठीक है भाई। और तीसरा क्या है? ट्रिटीरियम, वन एच थ्री।
ठीक है, ट्राइटियम ये ट्रिटियम ये है ना। तो पहला हाइड्रोजन ही कहलाता है या प्रोटियम कहलाता है, दूसरा प्रोटियम और तीसरा ट्रिटियम। ठीक है। Which element has maximum number of isotopes? हाँ, ये बात सोचने वाली बात है कि ऐसा कौन सा तत्व है जिसके सर्वाधिक आइसोटोप है। अब यहाँ गड़बड़ है भाई, ये आंसर थोड़ा सही नहीं है तो इसको मैं हटा देता हूँ। देखिए, बहुत से ऐसे पदार्थ हैं या नाभिक हैं या तत्व हैं जिनके एक से अधिक समस्थानिक बहुत ज़्यादा हैं, जैसे क्रिप्टॉन की छः हैं। और अगर बात करें हम स्थायित्व की, ठीक है, तो टिन आ, उसके दस हैं, एस एन मैं लिख देता हूँ, एस एन के कितने हैं, दस। तो ये सभी क्या हैं, स्थायित्व वाले, मतलब स्टेबल isotopes हैं। लेकिन अगर सभी को गिन लिया जाए, स्थायी हो चाहे अस्थायी, तो इसमें बाजी मार जाता है कौन, इसमें जीनोन और सीजियम, सीजियम, सीजियम और जीनोन, इन दोनों के 36 isotopes हैं। इनमें से कुछ स्थायी हैं, कुछ अस्थायी, कुछ स्टेबल हैं, कुछ अनस्टेबल हैं। ठीक है भाई। अब हम जानते हैं जो अस्थायी होंगे वो अल्फा बीटा गामा किरणों को उत्सर्जित करके नए आइसोटोप में बदलते रहेंगे, और ये गुण क्या कहलाता है, radioactivity. ठीक है, तो हम अब अगले उस पर मूव करते हैं। What is isobar of an elements? अब isobars तो मैं बहुत बार बता चुका, having same mass number but different atomic number, अर्थात द्रव्यमान संख्या समान हो लेकिन परमाणु क्रमांक अलग अलग हो। isobars समभारिक, भार समान हो, मतलब भार किसका, द्रव्यमान संख्या को ही तो बोलते हैं भार। ठीक है, अब नेक्स्ट उस पर चलते हैं 77। तो देखिए, what is isotone of any element? Isotone क्या है, having same neutrons number but different mass of atomic number, अर्थात द्रव्यमान संख्या अलग अलग हो लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या समान हो तो उनको सम न्यूट्रॉनिक, सम न्यूट्रॉनिक बोलते हैं या आइसोटोन्स बोलते हैं। ठीक है, अर्थात न्यूट्रॉन्स मतलब ए वन बराबर नहीं हो ए टू के, लेकिन और जेड वन बराबर नहीं हो जेड टू के, लेकिन ए माइनस जेड वन बराबर हो A two minus Z two के। ये प्रोटॉनों की संख्या है, ठीक है भाई, सॉरी ये क्या है, न्यूट्रॉनों की संख्या है। ये पहली नाभिक के न्यूट्रॉन है और ये दूसरी नाभिक के न्यूट्रॉन है जो बराबर होने चाहिए।
अब देखिए what is isodiaphers of an elements, अर्थात आइसोडायफियर क्या होते हैं। तो ऐसे तत्व जिनके ना तो परमाणु क्रमांक बराबर हों, देखिए मैं लिख के बता देता हूँ, ना तो परमाणु क्रमांक बराबर हों अर्थात दो हैं, उनके परमाणु क्रमांक जेड वन और जेड टू लेता हूँ, ना तो ये दोनों बराबर हैं, ना इनकी द्रव्यमान संख्या बराबर हो, लेकिन इनके प्रोटोनों और न्यूट्रॉनों का अंतर बराबर हो, तो ऐसे जो तत्व हैं वो एक दूसरे के आइसोडायफियर्स कहलाते हैं। और ये कब बनते हैं भाई, जब जैसे मैं एक उदाहरण लेता हूँ, पहले ये बता देता हूँ कब बनते हैं। जब किसी तत्व से किसी अल्फा कण का उत्सर्जन होता है तो एक दूसरे के आइसोडायफियर बनते हैं। जैसे उदाहरण लेता हूँ मैं यूरेनियम, जैसे 92 238, और इससे अगर एक अल्फा कण उत्सर्जित होगा तो बनेगा thorium 90 234 plus H E four. हम जानते हैं कि अल्फा कण उत्सर्जित होने पर जो परमाणु क्रमांक है दो कम हो जाता है और जो द्रव्यमान संख्या है वो चार से कम हो जाती है। अब देखिए इसमें प्रोटोनों की संख्या निकालिए। अब जैसे यूरेनियम में मूल जो नाभिक था इसमें प्रोटोनों की संख्या निकालें और इसमें निकालें, तो देखिए प्रोटोनों की संख्या इसमें क्या होगी, two thirty eight minus ninety two, तो देखिए छः और चार और एक सौ छियालीस। इसी तरह इसमें देखेंगे तो two thirty four minus ninety, ये न्यूट्रॉन इसमें आ जाएंगे भाई थोरियम के अंतर्गत। तो देखिए चार और ये चार और ये हो गया एक, ठीक है, एक सौ चौवालीस। अब ये न्यूट्रॉन्स हैं दोनों में, अब न्यूट्रॉन और प्रोटॉन का अंतर निकालिए, तो देखिए न्यूट्रॉन 146 और प्रोटॉन कितने 92, इनका अंतर निकालेंगे तो 146 से 92 निकालिए, चार और चौदह पाँच, ये चौवन बचे। इसी तरह यहाँ न्यूट्रॉन एक सौ चौवालीस हैं और प्रोटॉन कितने हैं भाई नब्बे, तो ये भी कितने बचेंगे चौवन। तो देखिए न्यूट्रॉन और प्रोटॉन दोनों का अंतर समान है, इसलिए एक दूसरे के क्या कहलाएंगे, आइसोडाइफेयर कहलाते हैं। ठीक है, अब अगले पर चलते हैं हम। Number of valence electron of potassium K is, अब सब जानते हैं कि पोटेशियम का कितना है भाई उन्नीस होता है, परमाणु क्रमांक क्या होता है उन्नीस, और उन्नीस को अगर हम कक्षकों में इलेक्ट्रॉनों के हिसाब से विभाजित करें तो कितना होगा, जैसे के कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन, एल कक्ष में आठ और एम में फिर आठ हो जाता है, और बाह्यतम जो कोश होगा एन उसमें एक इलेक्ट्रॉन। तो जो बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या ही क्या कहलाती है, उसकी संयोजकता कहलाती है। तो संयोजकता इसकी क्या होगी, एक होगी। ठीक है, अब चलते हैं अगला प्रश्न सेवेंटी एट में, mesons particles are generally how many types according to charge.
अगर हम आवेश की बात करें तो जो मेसोन कण है वो कितने प्रकार के होते हैं? थ्री टाइप के होते हैं बेसिकली। कौन से? एक तो न्यूट्रल बिल्कुल, अर्थात आवेश रहित तो हों, पॉजिटिवली चार्ज धनावेशित हों और नेगेटिवली चार्ज, ठीक है। ऑल मेसोन्स आर अनस्टेबल, ये सभी कैसे हैं? अस्थायी कण होते हैं। अब देखिए, what is called those particles which are heavier than the proton. Proton की तुलना में जो कण भारी होते हैं उनको क्या कहा, कहा जाता है? बेरियंस कहा जाता है, ठीक है। और anti particle of quark is known. Quark का प्रतिकण क्या होता है? प्रतिकण का मतलब विपरीत कण क्या होता है इसका? एंटी क्वार्क कहलाता है, ठीक है, इसमें लिखा हुआ है। अब चलते हैं 79, what is called atomicity. किसी एक अणु में उपस्थित परमाणुओं की संख्या को हम उसकी परमाणुकता कहते हैं, ठीक है। It is total number of atoms present in one molecule is called atomicity. जैसे आ, मैं ऑक्सीजन की बात करूं, ऑक्सीजन का एक अणु का जो वो क्या है, O2 है, तो ऑक्सीजन की जो परमाणुकता है वो कितनी होगी? दो होगी। इसी तरह ओजोन की बात करूं, O3 इसका आणविक सूत्र होता है, तो इसकी जो परमाणुकता है वो कितनी होगी? तीन होगी, ठीक है। जब अब इसी तरह अगला प्रश्न देखिए 51 की आवोगाद्रो नंबर is, तो अब इसको तो तुम अच्छी तरह से जानते हैं भाई। It is the total number of atoms और molecules present in one mole, अर्थात एक मोल में उपस्थित परमाणुओं की जो संख्या है उसको क्या कहते हैं हम? आवोगाद्रो संख्या कहते हैं। और इसका जो नंबर है वो कितना होता है? एक मोल में उपस्थित परमाणु की संख्या टोटल कितनी होती है? Six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री। इसको याद रख लेना, ये क्या है? आवोगाद्रो संख्या है। अब चलते हैं भाई 80 प्रश्न पर। Which automatic model state that the negative charged electrons revolve round the nucleus in different orbits. भाई कौन से परमाणु मॉडल ने सर्वप्रथम ये बताया था कि विभिन्न कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं? तो ये तो रदरफोर्ड मॉडल ने ही बताया था, ठीक है, क्योंकि थॉमसन ने तो क्या बताया था कि धनावेश की पृष्ठभूमि में इलेक्ट्रॉन उसी तरह लगे थे जैसे तरबूज में बीज। पहली बार रदरफोर्ड ने बताया था कि परमाणु के मध्य में एक भारी और धनावेशित भाग होता है, ठीक है, जिसको नाभिक कहा जाता है, और नाभिक के चारों ओर विभिन्न कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। अब आगे चलते हैं, एक्चुअली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन is, ठीक है, ये form of energy transported in form of wave, तो ये तो समझ में आ ही गया होगा। अब चलते हैं 81, what is used in detection and cure the disorder of thyroid, अर्थात ये थोड़ा सा प्रयोग किसका है कि जो विभिन्न रेडियोएक्टिव पदार्थ हैं उनमें किस किस का कहाँ कहाँ प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ जो थायराइड की पहचान के लिए और उसके उपचार के लिए कौन से आइसोटोप का प्रयोग किया जाता है, तो वो है आयोडीन 131 का। What is use to locate the defect in blood circulation, अगर हमारे रुधिर परिसंचरण में कोई खराबी है तो उसकी पहचान के लिए, उसकी डिटेक्शन के लिए किस रेडियो एक्टिव तत्व का प्रयोग किया जाता है? सोडियम 24 का। What is used to detect the cases of anaemia, खून की जब कमी हो जाती है, एनीमिया रोग हो जाता है, उसके डिटेक्शन के लिए आ, किसका प्रयोग किया जाता है? आर ई फिफ्टी नाइन का। तो अब देखिए, what is used in the detection of disorder in the pancreatic gland, जो हमारी पेंक्रियाज ग्रंथि होती है उसमें अगर कोई आ, कमी आ जाती है अर्थात डिसऑर्डर उत्पन्न हो जाता है तो उसके लिए एस ई सेवेंटी नाइन। आप थोड़ा इनको याद कर लें भाई। और the technique neutron activation analysis used for, ये किसका है? Measuring the concentration of element present in very small amount. अब 82, what is used to study the uptake of phosphorus by plants and transportation of minerals salts within the plants. देखिए मानव की तो बात कर ली, पेड़ पौधों की बात करेंगे। पेड़ पौधे हैं वो फास्फोरस का अवशोषण भाई एक आवश्यक तत्व है, कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, कोई खराबी नहीं है, तो इसके लिए हम किसका प्रयोग करते हैं भाई? पी थर्टी टू, फास्फोरस का ही प्रतीक है, ये सिंबल है। अब कुछ इसमें मैंने एक सारणी सी हल्की सी बनाकर आपको पेश कर रहा हूँ। जैसे कैंसरस ट्यूमर्स, अगर कहीं शरीर में कहीं कैंसर का ट्यूमर या फोड़ा हो जाता है तो उसके उपचार के लिए कोबाल्ट साठ के विकिरणों का प्रयोग किया जाता है। मतलब जो सिकाई कहते हैं ना कि किसकी किरणों की सिकाई, अर्थात एक केंद्रित थेरेपी होती है। इसमें एक मशीन के द्वारा कोबाल्ट साठ की किरणों को उस ट्यूमर के ऊपर डाला जाता है, जिससे बहुत उच्च ऊर्जा होने के कारण ये ट्यूमर सेल्स हैं या कैंसर की जो कोशिकाएं होती हैं वो जल जाती हैं। इसी तरह ब्लड कैंसर के उपचार के लिए, जिसको हम ब्लड कैंसर को क्या बोलते हैं, ल्यूकेमिया बोलते हैं, उसके लिए पी थर्टी टू अर्थात फास्फोरस का जो थर्टी टू है ये आइसोटोप प्रयोग करते हैं। इसी तरह डिसऑर्डर ऑफ थायराइड अभी बताया था, आयोडीन एक सौ इकतीस का प्रयोग करते हैं। ब्लड सर्कुलेशन अगर कहीं रुधिर परिसंचरण में खराबी है तो उसके लिए सोडियम चौबीस का प्रयोग किया जाता है। एनीमिया वो ही अभी जो बता रहे थे वही ये सब। पेंक्रियाटिक ग्लैंड के लिए एस सेवेंटी नाइन। और ये रहा आपके प्रश्न eighty three, which is the positive charge particle emitted by radioactive element. ऐसा कौन सा, जब नाभिक से विकिरण उत्सर्जित होते हैं तो पॉजिटिव चार्ज कौन सा एलिमेंट होता है, वो सब जानते हैं, अल्फा कण होते हैं, ठीक है, टू एच ई फोर जो वास्तव में हीलियम के नाभिक हैं, ठीक है। Nuclear fission is caused by the impact of, अर्थात जो नाभिकीय विखंडन की क्रिया होती है वो किसके द्वारा संपादित कराई जाती है, वो उस भारी नाभिक पर न्यूट्रॉन्स की बम्बार्डमेंट करके, न्यूट्रॉन का बौछार करके या न्यूट्रॉन की टक्कर करा के हम किसी भारी नाभिक का विखंडन कराते हैं, नाभिकीय विखंडन की क्रिया संपादित कराई जाती है। Nuclear fission is caused by the impact of neutron, वही गया भाई। अब long distance photography is facilitated by, जो लम दूरी देखिए दूरी तक फोटोग्राफी करने के लिए इंफ्रारेड आप देखते हैं, अगर महंगे अगर आपके पास मोबाइल है तो उसमें भी आपने देखा होगा कि इंफ्रारेड किरणें होती हैं, ठीक है। अब अगला प्रश्न जैसे which radioactive pollutant has drawn the attention of the public due to in uh, its occurrence in the building materials? Thorium, जानते हैं आप, ठीक है। आप देखिए 84, the isotope of uranium capable of sustaining chain reaction, uranium 235 का प्रयोग करते हैं हम, ठीक है, जो नाभिकीय श्रृंखला प्रक्रिया कराई जाती है, जैसे यूरेनियम 235 के नाभिक पर जब मंद गति के न्यूट्रॉन की बौछार की जाती है तो वो दो या दो से अधिक भागों में, नाभिकों में विभक्त हो जाता है। ये फिर इन पर, है ना, मतलब ये एक चेन सी बन जाती है, एक श्रृंखला अभिक्रिया बन जाती है। Atom bomb is based in the principle of it, जो परमाणु बम है वो किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? नाभिकीय विखंडन पर, न्यूक्लियर फिशन पर। Isotopes are separated by distillation, मतलब आइसोटोप को हम कैसे या समस्थानिकों को कैसे हम विभाजित करते हैं या विभेद करते हैं। What is used as a moderator in nuclear reactor, नाभिकीय जो भट्टी होती है या परमाणु भट्टी जिसको हम बोलते हैं, उसमें मंदक के रूप में, ठीक है, किसका प्रयोग करते हैं हम? ग्रेफाइट का प्रयोग करते हैं, भारी पानी का भी प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब देखिए 85 जो प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है, मैंने लिख दिया है इसलिए। तो देखिए अल्फा कणों की बड़े कोण से प्रकीर्णन के लिए, अल्फा कणों की बड़े कोण से प्रकीर्णन के लिए परमाणु का नाभिक ही उत्तरदायी है, इलेक्ट्रॉन नहीं। क्यों? तो अब मैं अभी इसकी चर्चा आज तो कई बार कर चुके हैं कि इलेक्ट्रॉन अल्फा कण की तुलना में बहुत हल्का होता है, ठीक है। अतः संवेग संरक्षण के नियमानुसार इलेक्ट्रॉन अल्फा कणों को बड़े कोण पर प्रकीर्णित नहीं कर सकता। भाई अल्फा कण का जो द्रव्यमान होता है वो इलेक्ट्रॉन की तुलना में बहुत ज़्यादा होता है, और अब संवेग संरक्षण के आधार पर हम जानते हैं संवेग के एम भी होता है, तो इलेक्ट्रॉन में इतनी दमी नहीं है कि वो डिफ्लेक्ट कर दे या अल्फा कण को पकड़ के बैठ जाए, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन तो इसको डिफ्लेक्ट कर ही नहीं सकते, प्रकीर्णित कर ही नहीं सकते, तो अल्फा कण को केवल डिफ्लेक्ट कौन कर सकता है? कोई पॉजिटिव चार्ज ही कर सकता है, और जिसका जो वजन है वो अल्फा कण से ज़्यादा हो, बाहर अल्फा कण से ज़्यादा हो, ठीक है। इसलिए जो प्रकीर्णन के लिए जिम्मेदार है वो नाभिक है, अर्थात नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन है, ना कि इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन में ना तो इतना द्रव्यमान है ना इतना आवेश है, ठीक है। और वैसे भी एक दूसरे के अपोजिट हैं ये, तो डिफ्लेक्ट नहीं करेंगे, आकर्षित कर सकते थे अगर इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान ज़्यादा होता।
तो देखिए अगले उस पर चलते हैं। बोर का परमाणु मॉडल रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल से कैसे श्रेष्ठ है? ठीक है, अब देखिए रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर किन्हीं भी कक्षाओं में घूम सकता है। ये बात रदरफोर्ड ने कही थी कि नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन विभिन्न कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। उन्होंने ये नहीं बताया था किन किन कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं, जबकि बोर ने इनको स्पष्ट करके बता दिया था कि इलेक्ट्रॉन किसी भी कक्षा में चक्कर नहीं लगाएगा, इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में चक्कर लगाएगा जिनका कोणीय संवेग एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज होता है। ठीक है, तो उन्होंने एक शर्त लगा दी थी कि इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में चक्कर लगाएगा जिनका कोणीय संवेग एच अपॉन टू पाई के गुणज होता है। अर्थात मैं लिख भी देता हूँ एम बी आर, ये कोणीय संवेग का सूत्र है, और एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज अर्थात N H upon two pi के बराबर होता है। एन का मान यहाँ एक दो तीन चार हो सकता है। ठीक है, अब रदर दूसरी बात देखिए, अब आगे और चलते हैं कि रदरफोर्ड मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन सभी आवृत्तियों की तरंगें उत्सर्जित करते हैं। ठीक है, जब विभिन्न कक्षाओं में चक्कर लगा रहे हैं तो विभिन्न आवृत्तियों की तरंग उत्सर्जित करेगा ही, अर्थात इससे जो प्राप्त इलेक्ट्रॉन है वो सतत होना चाहिए। लेकिन जब इसका वास्तविक रूप में विश्लेषण किया गया तो बोर मॉडल ही सही बैठा, क्योंकि बोर मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन केवल कुछ निश्चित आवृत्तियों की तरंगें उत्सर्जित करते हैं, जिनके कारण जो स्पेक्ट्रम है वो रेखिल प्राप्त होता है। एक और बात है, इसके अतिरिक्त रदरफोर्ड मॉडल परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या नहीं कर पाया, क्योंकि रदरफोर्ड ने क्या बताया था भाई, देखिए उन्होंने कहा था कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर विभिन्न कक्षाओं में वृत्ताकार मार्ग में चक्कर लगाते हैं। अब सीधी सी बात है, नाभिक क्या है, पॉजिटिवली चार्ज्ड है, इलेक्ट्रॉन नेगेटिवली चार्ज है। अब एक बात सोचिए आप कि नाभिक धनावेशित है, इलेक्ट्रॉन ऋणावेशित है, उसके चारों ओर वो चक्कर लगा रहा है, तो चक्कर लगाते समय उसकी ऊर्जा में धीरे धीरे कमी भी तो आनी चाहिए, और जब ऊर्जा में धीरे धीरे कमी आएगी तो इलेक्ट्रॉन नाभिक की ओर आकर्षित होगा, और इलेक्ट्रॉन नाभिक की ओर आकर्षित होगा तो उसके जो वृत्ताकार पथ है उसमें कमी आती जाएगी, अर्थात वो और अंत में सर्पिलाकार गति करता हुआ वो इलेक्ट्रॉन नाभिक में समा जाना चाहिए। अर्थात रदरफोर्ड के हिसाब से परमाणु कैसा होना चाहिए, अस्थायी होना चाहिए। तो रदरफोर्ड मॉडल परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या नहीं कर पाता है, अर्थात रदरफोर्ड मॉडल के अनुसार परमाणु अस्थायी होना चाहिए, जबकि बोर मॉडल के अनुसार परमाणु एक स्थायी कण है। ठीक है, अब देखिए अगली बात पर चलते हैं। अल्फा कणों के प्रकीर्णन संबंधी रदरफोर्ड के प्रयोग में स्वर्ण पत्र ही क्यों प्रयुक्त किए गए, उन्होंने सोने की पतली पत्ती का ही प्रयोग क्यों किया? तो देखिए मैंने बहुत अच्छी तरह से इसको लिखकर आपको समझा दिया है कि अल्फा कण का विक्षेप एक अकेली टक्कर के कारण हो, इसके लिए आवश्यक है कि धातु पत्र बहुत पतला हो। अब धातु पत्र पतला होने के लिए क्यों जरूरी है भाई कि मोटे पत्र में परमाणुओं की बहुत सी परतें होने के कारण अल्फा कण की परमाणुओं से बहुल टक्कर होंगे। भाई पतली होगी तो कम परमाणुओं से उसकी टक्कर करनी पड़ेगी, अगर मोटी परत होगी, पतली जो पत्ती है मोटी होती तो अब मोटी पत्ती में तो एक के ऊपर एक बहुत से परमाणु होते, तो अल्फा कण को बहुत से टक्कर करने पड़ते, जो कि रदरफोर्ड नहीं चाहता था। अब पतली पत्ती किसकी बनाई जाती है? सबसे ज़्यादा आघात वर्धनीयता का गुण किसमें होता है? सोने में ही होता है, क्योंकि सोने को पीट पीट कर बहुत पतला किया जा सकता है, उसकी पतली परतें बनाई जा सकती है। अब देखिए स्वर्ण के अतिरिक्त पतले पत्र बनाए जा सकते हैं भाई, आ, देख सॉरी, स्वर्ण के अत्यधिक पतले पत्र बनाए जा सकते हैं, मैंने अभी बता ही दिया। इसके अतिरिक्त स्वर्ण का नाभिक भारी होता है, ये तो आपको पता ही है। स्वर्ण का जो नाभिक है भारी, इसमें प्रोटॉन्स की संख्या बहुत अधिक होती है, जिससे अल्फा कण का विक्षेप अधिक होगा, ठीक है, क्योंकि अल्फा कण धनावेशित है और जब नाभिक भारी होगी तभी तो वो उससे टकरा के वापस लौटेगा, नहीं तो लौटेगा कैसे? हाँ, नाभिक अगर हल्की हुई तो अल्फा कण की टक्कर के कारण नाभिक ही नष्ट हो जाती, ठीक। तो आगे चलते हैं कि हाइड्रोजन के, अब देखिए इसमें हाइड्रोजन के परमाणु के बोर मॉडल में इलेक्ट्रॉन का द्वितीय कक्षा में संवेग कितना होता है। तो अभी मैंने बताया था कि इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में चक्कर लगाता है जिनका कोणीय संवेग, ठीक है, जिसको मैं एम बी आर नाम दूं, वो एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज होता है, ठीक है। अब ये एन क्या है? एन का मान एक दो तीन चार हो सकता है, ये मुख्य क्वांटम संख्या है। एन का मान जब एक होता है तो उसको के कक्ष बोलते हैं। इसी तरह एन का मान जब होता है उसको एल कक्षक बोलते हैं, जब तीन होने पर एम और इसी तरह एन। अब वो पूछ क्या रहा है, द्वितीय कक्षा में कितना संवेग होगा, तो एन की जगह दो रख दीजिए। तो देखिए एन की जगह मैं दो रख रहा हूँ तो दो एच अपॉन टू पाई, तो देखिए दो से दो कैंसिल हो गया, तो द्वितीय कक्षा में जो संवेग होगा वो कितना होगा, एच अपॉन पाई के बराबर होगा। आप देखिए अगला प्रश्न देखते हैं कि परमाणु में इलेक्ट्रॉन की स्थायी कक्षा किसे कहते हैं तथा इसकी शर्त क्या है। अभी बात कर रहे थे कि परमाणु में इलेक्ट्रॉन की स्थायी कक्षा वह होती है जिसमें घूमते हुए इलेक्ट्रॉन कोई ऊर्जा उत्सर्जित नहीं करता है। स्थायी कक्षा में घूमते हुए इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज होना चाहिए। ये बोर की मुख्य क्वांटम शर्त है भाई, जहां एच प्लांक का नियतांक है, इसे बोर का क्वांटम प्रतिबंध भी कहते हैं। इसको आप ढंग से भाई याद कर लेना और वैसे ध्यान रख लेना कि रदरफोर्ड के मॉडल की जो कमियां थी उसको किसने सुधारा था, बोर ने सुधारा था। और किसका प्रयोग किया था, प्लांक के क्वांटम सिद्धांत का इन्होंने प्रयोग किया था अपनी बात को समझाने के लिए बोर ने। अब देखिए नब्बेवां प्रश्न देखिए, बोर के परमाणु प्रतिरूप में इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन निकाय का स्थायित्व कैसे प्राप्त होता है। भाई बोर ने इस बात को कैसे समझाया कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं, तो वो इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों जब घूमेगा, इलेक्ट्रॉन नेगेटिवली चार्ज है, प्रोटॉन या कहें या नाभिक कहें, नाभिक प्रोटॉन में ही तो रह रहा है, उस पर धनावेश है, तो इलेक्ट्रॉन नाभिक की ओर आकर्षित होना चाहिए, ठीक है, और आकर्षित होकर वो धीरे धीरे सर्पिलाकार गति अर्थात उसके पथ में कमी आनी चाहिए और अंत में नाभिक में समा जाना चाहिए। इस बात को बोर ने कैसे समझाया? तो देखिए, इलेक्ट्रॉन की वृत्ताकार कक्षा में घूर्णन के लिए जो आवश्यक अपकेंद्रीय बल होता है, तो उन्होंने कैसे समझाया कि भाई इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाता है और इलेक्ट्रॉन या कोई भी वस्तु जब वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाती है तो उसके लिए एक बल की आवश्यकता होती है, अवकेंद्रीय बल। और ये अवकेंद्रीय बल कहाँ से प्राप्त होता है? इलेक्ट्रॉन और नाभिक के बीच लगने वाले आकर्षण बल या कूलाम बल से प्राप्त होता है, ठीक है, तथा गतिक संतुलन प्राप्त करता है। तो बात में समझ में आ गई ना। तो इसको आप लिखकर भी बता सकते हैं कि आ, जो कोणीय संवेग होता है एम बी सॉरी आवश्यक अपकेंद्रीय बल का जो मान होता है वो कितना होता है, एम बी स्क्वायर are. वो किससे प्राप्त होता है, के जेड ई। ये तो नाभिक का आवेश है भाई, जेड परमाणु क्रमांक है, और एक प्रोटॉन पर आवेश कितना होता है, ई। के क्यू वन क्यू टू, और क्यू टू के स्थान पर किसके बीच में आकर्षण बल लग रहा है वो भाई, नाभिक। नाभिक का आवेश कितना है, देखिए नाभिक में मान लीजिए प्रोटॉनों की संख्या जेड है और एक प्रोटॉन पर आवेश कितना है ई, तो कुल आवेश कितना हो गया जेड वन, तो क्यू वन के स्थान पर तो हो गया जेड ई, और क्यू टू ये कूलाम का नियम है, क्यू टू अर्थात दूसरा आवेश कौन है, इलेक्ट्रॉन, इसका भी मापांक लेते हैं ना भाई हम, तो परिमाण कितना हो जाएगा ई, तो के जेड ई अपॉन दोनों के बीच में अगर जैसे ये परमाणु है भाई और ये नाभिक है इनके और ये इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, इनके बीच की दूरी अगर आर है तो वो आर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो ये एम बी स्क्वायर बटे आर बराबर किसकी हो जाएगा, के जेड ई स्क्वायर बटे आर, के जेड ई स्क्वायर बटे आर स्क्वायर से, ये आर से ये स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। तो ये क्या है, उन्होंने बता दिया कि वृत्ताकार मार्ग में घूमने के लिए इलेक्ट्रॉनों के लिए जो आवश्यक अपकेंद्रीय बल होता है वो वस्तुतः किससे प्राप्त होता है, इलेक्ट्रॉन और नाभिक के बीच लगने वाले आकर्षण बल से या कूलाम बल से प्राप्त होता है। ये बात उन्होंने समझाई और इसी के कारण भाई ये उन्होंने रदरफोर्ड की जो ये बहुत बड़ी कमी रह गई थी समझाने में वो असमर्थ रहे थे, उसको उन्होंने दूर कर दिया था। अगला देखिए प्रश्न बहुत अच्छा है, यदि प्रकृति में मुख्य क्वांटम संख्या एन ग्रेटर देन फोर के तत्व नहीं, मतलब ये कहना क्या चाह रहा है कि प्रकृति में ऐसा होता कि एन का मान चार से ज़्यादा नहीं होता है ना, और ऐसे तत्व नहीं पाए जाते जिनमें एन का मान चार से ज़्यादा हो, अर्थात चार तक ही होते, तो संभव तत्वों की संख्या कितनी होती है। देखिए मैंने अभी बताया था कि एन का मान जब एक होता है, एन का मान लिख देता हूं मैं एक दो तीन चार, ये कहना चाह रहा है कि एन का मान मुख्य क्वांटम संख्या का मान चार तक ही होता, तो प्रकृति में कितने तत्व पाए जाते? तो चार तक होता तो देखिए एन का मान जब एक होता है तो के कक्ष, दो के लिए एल, तीसरे के लिए एम और एन। अब हम प्रत्येक कक्ष में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या किस सूत्र से ज्ञात करते हैं? टू एन स्क्वायर से। तो देखिए एन का मान एक रखें तो के कक्ष में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी आ जाएगी? दो। एन का मान रखिए दो, तो दो इंटू दो का स्क्वायर, तो एल कक्ष में उपस्थित अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो जाएगी आठ। इसी तरह तीन रखिए तो एम कक्ष में उपस्थित अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या तीन का वर्ग मतलब नौ दूनी अठारह हो जाएगी। इसी तरह एन कक्ष में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी हो जाएगी? बत्तीस। इनको ऐड कर दीजिए, ठीक है, अधिकतम ये हो जाते हैं तो बत्तीस अठारह पचास और ये दस साठ, तो अधिकतम कितने तत्व हो सकते हैं इस स्थिति में? साठ हो सकते थे। तो करेक्ट आंसर is, ठीक है, आप कैसे याद कर सकते हैं इसको? देखिए दो इंटू चार तक है ना, चार तक है तो देखिए एक का वर्ग प्लस दो का वर्ग प्लस तीन का वर्ग प्लस चार का वर्ग, इस तरह से कर दीजिए। तो देखिए दो इंटू एक प्लस चार प्लस नौ प्लस सोलह, तो देखिए सोलह और नौ पच्चीस और चार उनतीस और एक तीस, अर्थात दो इंटू तीस बराबर साठ। अगर प्रश्न ये आ जाता कि भाई प्रकृति में मुख्य क्वांटम संख्या एन बराबर तीन ही तक होते तो कितने होते, तब कैसे करते? दो इंटू वन का वर्ग प्लस दो का वर्ग प्लस तीन का वर्ग, ठीक है, तो नौ और चार तेरह और एक चौदह, तो उस समय अट्ठाईस तत्व होते, ठीक है, तब क्या होते? अट्ठाईस तत्व होते। आप ऐसे निकाल लीजिए चाहे ऐसे निकाल लीजिए, जैसे एन बराबर तीन तक ही होते तो एम कक्षक तक ही होते तो ये यहाँ तक हो जाता, तो अठारह और आठ छब्बीस और दो अट्ठाईस होते हैं ना अधिकतम, कैसे भी निकाल लीजिए। अब देखिए बहुत अच्छे प्रश्न मैंने इसमें कुछ लिए हैं कि रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, है ना। हाइड्रोजन परमाणु के बोर मॉडल में एन क्वांटम संख्या में इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा तथा संपूर्ण ऊर्जा का अनुपात है। ये देखिए ये प्रश्न आ चुका है। एक्चुअल में थोड़ी देर पहले आ, मैंने बताया था कि एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा कितनी होती है, है ना, जैसे बताया ना एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा, तो काइनेटिक ऊर्जा वो होती है, आ, मैंने बताया ना ये धनात्मक होती है गतिज ऊर्जा, प्लस तेरह दशमलव छः बटे N square into Z square. Z यहाँ क्या है? परमाणु क्रमांक है, एन मुख्य क्वांटम संख्या है, इतने इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और अब देखिए अनुपात किसमें पूछ रहा है? इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा और संपूर्ण ऊर्जा। और संपूर्ण ऊर्जा क्या होती है? मतलब टोटल एनर्जी। तो एनवी कक्षा में कुल ऊर्जा होती है ई एन, और वो मान होता है माइनस तेरह दशमलव छः बटे N square Z square electron volt. अब इनका अनुपात पूछ रहा है भाई, गतिज ऊर्जा का और कुल ऊर्जा का। तो देखिए तेरह पॉइंट छः बटे एन स्क्वायर, तेरह पॉइंट छः बटे एन स्क्वायर प्लस माइनस का है और जेड स्क्वायर है ही, तो इनका जो अनुपात है वो कितना हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि इसमें जब इसका भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस वन, तो इसकी जगह कितना आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा। समझ में आ गई ना भाई, ध्यान रखना भाई, जो एनवीय कक्षक में इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा है वो तेरह दशमलव छः जेड स्क्वायर बटे एन स्क्वायर इतने इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और कुल ऊर्जा माइनस तेरह दशमलव छः एन स्क्वायर है ना बटे N square into Z square इतने इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और स्थितिज ऊर्जा कितनी होती है फिर, वो होती है माइनस सत्ताईस दशमलव दो जेड स्क्वायर बटे एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, तभी तो कुल ऊर्जा माइनस सत्ताईस पॉइंट दो प्लस तेरह पॉइंट छः है ना इंटू जेड स्क्वायर बटे एन स्क्वायर, और तब कितना आ जाता है, ये आ जाती है। तो ये मैंने पहले लिख दिया है, आप उसको ध्यान से पढ़ लेना भाई। और देखिए अगला प्रश्न है इसी में कि प्रथम बोर कक्षा की त्रिज्या आर जीरो है। ठीक है भाई, एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन पथ की त्रिज्या तथा कोणीय संवेग। अब देखिए मैंने बताया था कि बोर मॉडल में जब हाइड्रोजन परमाणु के लिए कक्षा एनवी कक्षा की जो त्रिज्या है उसकी गणना की थी तो आर एन का मान कितना आया था, point five two nine N square upon Z इतने आंगस्ट्रॉम। तो सीधी सी बात है भाई, देखिए यदि प्रथम बोर कक्षा की त्रिज्या अर्थात एन का मान मैं एक रख दूं, भाई प्रथम बोर कक्षा क्या होगी, एन का मान एक और जेड का मान एक आ ही जाएगा हाइड्रोजन परमाणु के लिए, तो आर वन या आर जीरो का मान कितना आ जाएगा, पॉइंट फाइव टू नाइन, तो आर वन का मान, और इसको कितना नाम दे दिया उन्होंने, आर जीरो. ठीक है, अब एन वी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की त्रिज्या क्या होगी भाई, ये एन स्क्वायर हो जाएगी, तो क्या हो जाएगा, आर जीरो एन स्क्वायर हो जाएगा। तथा कोणीय संवेग कितना होगा, अब कोणीय संवेग तो आप जानते हैं N H upon two pi, N V कक्षा का कोणीय संवेग कितना होगा, N H upon two pi हो जाएगा। तो अब देखिए तीन चार पाँच ये तीनों प्रश्न मैंने एक साथ यहाँ लिख दिए। खाली जगह है, ध्यान से देखिए, का परमाणु मॉडल अल्फा कणों के बड़े कोणों पर प्रकीर्ण प्रकीर्णन की व्याख्या करने में असफल रहा। कौन का, रदरफोर्ड ने तो कर दिया था, कौन असफल रहा था, थॉमसन का परमाणु मॉडल। तो यहां तो आ जाएगा थॉमसन, थॉमसन का जो परमाणु मॉडल है, क्योंकि उन्होंने तो क्या कह दिया था कि परमाणु में जो धनावेश है वो ये गोले में समान रूप से वितरित होता है। अब भाई वो समान रूप से वितरित है, वो विक्षेपित कैसे करेगा? वो तो हर जगह से समान विक्षेपित करेगा, हैं। और रदरफोर्ड ने क्या कहा था कि संपूर्ण जो धनावेश है और द्रव्यमान है वो परमाणु में अति सूक्ष्म स्थान पर केंद्रित होता है, जिसे नाभिक कहते हैं। ठीक है, परमाणुीय नाभिक की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने। किसने? रदरफोर्ड ने की थी। उन्होंने ही तो बताया था कि परमाणु का समस्त धनावेश और द्रव्यमान एक अति सूक्ष्म भाग में केंद्रित होता है, जिसे नाभिक कहते हैं। और नाभिक की जो त्रिज्या है वो दस की घात माइनस पंद्रह मीटर कोटि की होती है। ठीक है, और दस की घात माइनस पंद्रह मीटर को क्या फर्मी भी कहते हैं। अब देखिए अगला प्रश्न है, रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल हाइड्रोजन के रेखिल स्पेक्ट्रम की व्याख्या करने में असफल रहा था। उन्होंने तो क्या कहा था कि स्पेक्ट्रम सतत होना चाहिए, ठीक है, लेकिन बोर ने बताया था कि भाई ये रेखिल स्पेक्ट्रम होता है, तो इसमें क्या लिखेंगे? असफल, असफल रहा था। ठीक है, इसमें ये आ जाएगा। अब देखिए, अब चलते हैं छः सात पर। नील्स बोर ने रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में संशोधन करने के लिए, नील्स बोर ने मैं बताया ना, नील्स बोर ने ही संशोधन किया था रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में, तो किसका सहारा लिया था? प्लांक के क्वांटम सिद्धांत का। किसके? प्लांक के क्वांटम सिद्धांत का प्रयोग किया था प्लांक। अगला देखिए, बोर के अनुसार इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में परिक्रमा करता है जिनका कोणीय संवेग, जिनका कोणीय संवेग एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज होता है। ठीक है, तो यह रिक्त स्थान में क्या आ जाएगा? कोणीय संवेग, और कोणीय संवेग का मान क्या होता है? एम बी आर. ठीक है, M mass of electron, V क्या है? इलेक्ट्रॉन का वेग है, आर इलेक्ट्रॉन के पथ की त्रिज्या है। अब देखिए आठवां प्रश्न देखिए, अपनी कक्षा में घूमते समय इलेक्ट्रॉन ऊर्जा का विकिरण नहीं करता। स्थायी कक्षा में उन्होंने बताया था कि इलेक्ट्रॉन सभी कक्षाओं में चक्कर नहीं लगाता है भाई, इसलिए जब वो स्थायी कक्षा में चक्कर लगाता है तो इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन, सॉरी, ऊर्जा का उत्सर्जन नहीं करता है। ऊर्जा का उत्सर्जन कब करता है? जब वो किसी उच्च कक्ष से निम्न कक्ष में संक्रमण करता है, जंप करता है। इन कक्षाओं को क्या कहा उसने? स्थायी कक्षाएं कहा था। उन्होंने क्या कहा था? स्थायी कक्षाएं, स्टेबल ऑर्बिट कहा था। अब देखिए नवा प्रश्न, कोई परमाणु इलेक्ट्रॉन की अवस्था में केवल कितने तक, मतलब उसने कहा था कि भाई एक बात और बोर्स ने बताई थी कि जो परमाणु का इलेक्ट्रॉन है कभी-कभी ऊर्जा प्राप्त करके निम्न कक्ष से उच्च कक्ष में संक्रमण तो कर जाता है, लेकिन वो वहाँ अधिक समय तक नहीं ठहरता, केवल 10 की घात माइनस आठ सेकंड तक ही ठहरता है और फिर वो वापस अपनी मूल अवस्था में आ जाता है। तो देखिए नवे में क्या रहेगा आप ही बताइए। कोई परमाणु इलेक्ट्रॉन की उत्तेजित अवस्था में या अधिक ऊर्जा प्राप्त करके उत्तेजित अवस्था में या आ, मतलब उच्च कक्षा में केवल 10 की घात माइनस आठ सेकंड तक ही ठहर सकता है। ठीक है भाई। अब दसवां प्रश्न देखिए, दसवें प्रश्न को ध्यान से देखें। Thomson model में परमाणु का आकार, रदरफोर्ड मॉडल में परमाणुवीय आकार की, उन्होंने दोनों ने एक बात ही, एक जैसी बात कही थी कि दोनों के अनुसार कि परमाणु का जो आकार है वो 10 की घात माइनस दस मीटर की कोटि का होता है। मतलब उन्होंने दोनों ने भी 10 की घात माइनस दस उनकी त्रिज्या मान ली थी भाई। तो अपेक्षा अधिक भिन्न नहीं था, अपेक्षाकृत काफ़ी अधिक होता है, भिन्न नहीं, अपेक्षाकृत काफ़ी भिन्न नहीं होता है। ठीक है, दोनों ने एक जैसा ही बताया था। इसमें देखिए, मैं निम्नतम अवस्था में इलेक्ट्रॉन स्थायी साम्य होते हैं, जबकि इलेक्ट्रॉन सदैव नेट बल अनुभव करते हैं। देखिए किसने कहा था, Thomson model ने क्या कहा था, तो यहाँ तो थॉमसन आ जाएगा भाई। Thomson model में निम्नतम अवस्था में इलेक्ट्रॉन साम्य में होते हैं, ठीक है, जबकि जो रदरफोर्ड का मॉडल क्या कहता था कि इलेक्ट्रॉन सदैव नेट बल अनुभव करते हैं नाभिक की तरफ। ठीक है, यहाँ रदरफोर्ड मॉडल आ जाएगा इस जगह। अब देखिए सी में देखिए, खाली जगह पर आधारित किसी क्लास की परमाणु का नष्ट होना किस मॉडल के हिसाब से, थॉमसन है ना, आ, Thomson model में। और सीधी सी बात है, थॉमसन ने तो नहीं कहा था, रदरफोर्ड के हिसाब से भाई, रदरफोर्ड, हाँ इसमें रदरफोर्ड आएगा भाई। क्यों? क्योंकि रदरफोर्ड ये बता ही नहीं पाए थे कि इलेक्ट्रॉन विभिन्न कक्षाओं में चक्कर कैसे लगाते हैं, है ना, उन्होंने तो कह दिया था केवल, है ना, क्योंकि इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में धीरे धीरे कमी आनी चाहिए और अंत में वो सर्पिलाकार गति करता हुआ नाभिक में समा जाना चाहिए। तो परमाणु का नष्ट होना निश्चित था रदरफोर्ड मॉडल के अनुसार। अब इसमें देखिए डी कि किसी परमाणु के द्रव्यमान का लगभग सतत वितरण होता है। किसने बताया था सतत वितरण? थॉमसन ने। थॉमसन ने क्या कहा था कि परमाणु में समस्त धनावेश एक गोले में, गोलाकार रूप में समान रूप से वितरित होता है। तो Thomson model ने कहा था कि जो द्रव्यमान है वो उसका लगभग सतत वितरण होता है। जबकि रदरफोर्ड ने क्या कहा था? रदरफोर्ड ने क्या कहा था कि जो समस्त द्रव्यमान है वो असमान वितरण होता है। असमान क्यों होता है कि केवल परमाणु के मध्य में स्थित एक अति सूक्ष्म भाग में समस्त द्रव्यमान केंद्रित होता है। ध्यान रखना, इस जगह पे क्या आएगा, Thomson model, और इस जगह क्या आएगा, रदरफोर्ड मॉडल। क्योंकि थॉमसन ने क्या कहा था कि परमाणु का समस्त जो धनावेश है या द्रव्यमान है वो सतत रूप से वितरित होता है। धनावेश और द्रव्यमान दोनों ही समान रूप से वितरित होते हैं। जबकि रदरफोर्ड ने क्या कह दिया था कि परमाणु का समस्त धनावेश हो चाहे द्रव्यमान हो, वो एक अत्यंत सूक्ष्म भाग जिसे नाभिक कहते हैं उसमें केंद्रित होता है। अब इसमें देखिए, इसमें क्या आना चाहिए भाई, बताइए आप। खाली जगह में परमाणु के धनावेशित भाग का द्रव्यमान सर्वाधिक होता है। दोनों ने ही कहा था, दोनों ने यही कहा था कि भाई धनावेश में ही आ, जो परमाणु का जो द्रव्यमान है वो धनावेश के कारण ही होता है। ठीक है, तो दोनों मॉडल में, तो इसमें आ जाएगा दोनों मॉडल में परमाणु के धनावेश भाग का द्रव्यमान सर्वाधिक होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन नेग्लिजिबल माना था उन्होंने कि इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान को क्या माना था, नगण्य। वैसे भी प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन की तुलना में 1836 गुना भारी होता है और न्यूट्रॉन कितना होता है, अठारह सौ उनतालीस गुना भारी होता है। ये याद रखना है। Mass of proton is equal to अठारह सौ छत्तीस गुना एम ई, मतलब मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान का 1836 गुना ज़्यादा होता है। ठीक है, अब देखिए प्रश्न संख्या, ये बहुत अच्छा प्रश्न है, इसको समझ लीजिए, इससे आपको बहुत आसानी होगी अन्य प्रश्नों को हल करने में। देखिए, निम्नलिखित नाभिकों में से समस्थानिक, समभारिक और समन्यूट्रिक जो नाभिक है उनको वर्गीकृत कीजिए, यहाँ लिखे हुए हैं। तो देखिए मैंने लिख दिया है इसमें समस्थानिक, समस्थानिक ढूंढने के लिए आप क्या करेंगे, पहले तो एक ही नाभिक होने चाहिए, अर्थात उनका जो सिंबल है, प्रतीक है, रासायनिक जो सिंबल है या प्रतीक है वो समान होने चाहिए। जैसे देखिए हीलियम है तो हीलियम, भाई हीलियम के दो समस्थानिक दिए गए हैं, टू एच ई थ्री और टू एच ई फोर। देखिए इनकी द्रव्यमान संख्या अलग अलग है, यहाँ तीन है यहाँ चार है, लेकिन परमाणु क्रमांक, ठीक है, एटॉमिक नंबर क्या है, सेम है। समस्थानिक में परमाणु क्रमांक समान होता है, द्रव्यमान संख्या अलग अलग होती है। इसी तरह कार्बन के तीन समस्थानिक यहाँ दिए गए हैं, बारह, तेरह और चौदह। द्रव्यमान संख्या बारह, तेरह, चौदह कार्बन के दिए हुए हैं। देखिए सी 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 और तीनों की जो परमाणु क्रमांक है वो छः छः लिखा हुआ है। ध्यान रखना, समस्थानिक देखने के लिए एक तो परमाणु क्रमांक समान लिखा होना चाहिए और प्रतीक सेम वही होना चाहिए, सी सी सी, ऐसे H E H E, helium helium, carbon carbon. इसी तरह फास्फोरस के दो समस्थानिक दिए गए हैं, पी थर्टी और पी थर्टी वन, ये क्या है, automic mass है, ठीक है, और परमाणु क्रमांक दोनों का पंद्रह पंद्रह दिया गया है। तो इनमें से छांट लीजिए आप, ये दिए हुए हैं, ठीक है।
अब देखिए समभारिक, समभारिक में नाम ही है जैसे समभारिक अर्थात जिनकी द्रव्यमान संख्या बराबर हो तो क्या अलग होना चाहिए, परमाणु क्रमांक। तो ये उसका समस्थानिक का जस्ट उल्टा है। अब देखिए ऊपर देखिए थ्री थ्री, और समभारिक नाभिकों को देखने के लिए प्रतीक अलग अलग हो सकते हैं, ठीक है। अब परमाणु क्रमांक अलग, अब एक बात सोचिए, परमाणु क्रमांक अलग अलग हैं तो प्रतीक एक जैसे कैसे हो सकते हैं, क्योंकि किसी एक तत्व का एक प्रतीक ही हो सकता है। जैसे सोडियम का परमाणु क्रमांक ग्यारह है तो वो सोडियम का ही हो सकता है, ये उसकी इलेक्ट्रॉनिक मतलब केमिकली आइडेंटिटी को बताता है, ठीक है। तो समभारिक में देखिए दो समभारिक हैं, हीलियम और हाइड्रोजन। हाइड्रोजन का जो तीसरा समस्थानिक है जिसको ट्रिटियम बोलते हैं, और ये हीलियम का समस्थानिक है। दोनों के परमाणु भार या कहें द्रव्यमान संख्या तीन तीन है, लेकिन परमाणु क्रमांक दोनों के अलग अलग है। जैसे हाइड्रोजन का एक है और हीलियम का दो है। इसी तरह कार्बन और नाइट्रोजन ये दोनों के समस्थानिक हैं और ये दोनों कैसे हैं, समभारिक हैं, क्योंकि दोनों के द्रव्यमान संख्या चौदह दी गई है और परमाणु क्रमांक छः और सात है। इसी तरह पोटेशियम और कैल्शियम, पोटेशियम का चालीस है, कैल्शियम का भी चालीस है, समभारिक है ना, भार समान हो गया, लेकिन द्रव्यमान संख्या बराबर होने के बावजूद इनकी परमाणु क्रमांक अलग अलग हैं। ऑटोमिक नंबर उन, एक का उन्नीस है, एक का बीस है, इसलिए क्या कहलाएंगे, समभारिक। तो समभारिक निकालने में आप याद रखेंगे ना कि ऐसे आपको नाभिक ढूंढने जिनकी द्रव्यमान संख्या बराबर हो लेकिन ऑटोमिक नंबर अलग अलग हो, ठीक है। और समस्थानिक में ऑटोमिक नंबर समान होना चाहिए, द्रव्यमान संख्या अलग अलग होनी चाहिए। सम न्यूट्रॉनिक, सम न्यूट्रॉनिक नाम ही देखिए, सम न्यूट्रॉनिक अर्थात न्यूट्रॉनों की संख्या बराबर हो, चाहे द्रव्यमान संख्या अलग हो और प्रोटॉनों की संख्या भी अलग अलग हो। अब देखिए इसमें क्या है, जैसे देखिए हम्म, तीन और चार हीलियम के देखें, देख रहे हैं ना आप, तो न्यूट्रॉन की संख्या या हाइड्रोजन के नाभिक में कितनी है, तीन में से एक गए तो दो, और इसमें भी चार में से दो गए तो दो, तो चूंकि न्यूट्रॉन की संख्या इसमें भी दो है और इसमें भी दो है, तो ये दोनों कैसे हैं, सम न्यूट्रॉनिक हैं। इसी तरह देखिए कार्बन का समस्थानिक सी थर्टीन और नाइट्रोजन का चौदह, तो इसमें देखिए परमाणु संख्या भी अलग अलग है, तेरह और चौदह, <clears throat> sorry द्रव्यमान संख्या भी अलग अलग है, तेरह और चौदह।
का कर रही है गरीब
इसी तरह देखिए अब इसमें कार्बन और ऑक्सीजन को देखिए, देखिए कार्बन और ऑक्सीजन को अगर ध्यान से देखेंगे दोनों की जो द्रव्यमान संख्या है चौदह और सोलह है, जबकि परमाणु संख्या छः और आठ है। लेकिन न्यूट्रॉनों की अगर संख्या देखें हम तो चौदह से छः घटाइए आठ, और यहाँ भी सोलह से आठ घटाइए तो आठ। तो देखिए कार्बन चौदह और ओ सिक्सटीन, इन दोनों कि न्यूट्रॉनों की संख्या आठ आठ है, इसलिए समन्यूट्रॉनिक। इसी तरह सोडियम तेईस और मैग्नीशियम चौबीस में देखिए द्रव्यमान संख्या दोनों की अलग अलग है, एक की तेईस है, एक की चौबीस है। परमाणु क्रमांक सोडियम का ग्यारह है, मैग्नीशियम का बारह है, लेकिन न्यूट्रॉनों की संख्या देखिए तेईस से ग्यारह घटाइए बारह आ जाएगा। इसी तरह चौबीस से बारह घटाएंगे तो बारह, दोनों में न्यूट्रॉनों की संख्या बारह बारह है, इसलिए सोडियम तेईस और मैग्नीशियम चौबीस कैसे हैं, समन्यूट्रॉनिक हैं। तो अब आशा है आपकी बात समझ में आ गई होगी। तो अगले प्रश्न पर चलते हैं हम, 95 प्रश्न। तो देखिए हाइड्रोजन के तीन समस्थानिकों के नाम लिखिए, आपको पता ही है वन एच वन, इसको केवल हम हाइड्रोजन बोलते हैं या प्रोटियम भी बोलते हैं, इसको क्या नाम भी है, प्रोटियम, आप केवल, ठीक है। इसी तरह ड्यूटेरियम का नाम क्या है, वन एच टू, और ट्राइटियम का नाम क्या है, वन एच थ्री, ठीक है। तो आप याद रख लेना ये हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक हैं। इसी तरह 96, देखिए हीलियम परमाणु तथा अल्फा कण में क्या अंतर है, तो इसको ध्यान से समझ लें आप। हीलियम परमाणु एक अनावेशित कण है। हीलियम परमाणु भाई सब जानते हैं परमाणु क्या है, उदासीन होता है, तो ये अनावेशित कण है, जबकि अल्फा कण क्या है, धनावेशित कण है। तो एक तो ये अंतर हो गया भाई, हीलियम नाभिक या हीलियम में सॉरी परमाणु की बात करूं तो अनावेशित, जबकि अल्फा कण धनावेशित है। वास्तव में अल्फा कण हीलियम परमाणु के नाभिक हैं। वास्तव में अल्फा कण क्या है, हीलियम परमाणु का नाभिक। ये बहुत परीक्षाओं में बहुत बार पूछा जाता है, कंपटीशन की जितनी भी परीक्षा होती हैं, चाहे हम जीके के रूप में लें या सामान्य विज्ञान के रूप में, ये प्रश्न बहुत पूछा जाता है कि वास्तव में अल्फा कण क्या है, हीलियम परमाणु के नाभिक हैं। क्या अल्फा कण, ठीक है। रिडबर्ग नियतांक आर का मान कितना होता है, रट लें आप इसको, one point zero nine seven into ten की पावर सेवन प्रति मीटर या मीटर इनवर्स, ठीक है भाई। अब 98 देखिए, हाइड्रोजन परमाणु के बोहर मॉडल में इलेक्ट्रॉन की पहली कक्षा की त्रिज्या 0.53 आंगस्ट्रॉम है। वैसे वास्तव में कितनी होती है, जीरो दशमलव पाँच दो नौ आंगस्ट्रॉम। तीसरी कक्षा की त्रिज्या कितनी होती है, तो देखिए अभी मैं बता रहा था कि आर एन इक्वल टू क्या होती है, प्रथम कक्षा की त्रिज्या अगर मैं आर जीरो मानूं तो आर जीरो एन स्क्वायर के होती है, ठीक है। तो अब देखिए प्रथम कक्षा की त्रिज्या आर जीरो का मान तो यहाँ क्या है, जीरो पॉइंट पाँच तीन आंगस्ट्रॉम के। तो तीसरी कक्षा में अर्थात एन बराबर क्या देगी, दे दिया इसने तीन, तो आर थ्री कितना हो जाएगा, point five three into N square अर्थात तीन का वर्ग, तो पॉइंट फाइव थ्री इंटू नौ गुणा कर दीजिए, नौ तीन सत्ताईस, तेईस और नौ पंजे सॉरी नौ पंजे पैंतालीस और ये सैंतालीस, तो ये चार दशमलव सात सात आंगस्ट्रॉम के, ठीक है भाई। तो देखिए प्रश्न संख्या निन्यानवे, यदि ई, ई का मतलब एनवें कक्षक में स्थित किसी इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा का जो सूत्र है वो इस तरह से दिया जाता है माइनस तेरह दशमलव छः बटे एन स्क्वायर। तो जब इलेक्ट्रॉन एन बराबर तीन अर्थात तृतीय कक्षक से एन बराबर दो अर्थात द्वितीय कक्षक में कूदता है तो उत्सर्जित ऊर्जा का मान क्या होगा। तो अब हम जानते हैं कि किसी एनवें कक्षक में स्थित इलेक्ट्रॉन की जो कुल ऊर्जा का मान होता है वो होता है ई एन बराबर माइनस तेरह दशमलव छः बटे N square into Z square electron volt. यहाँ जेड क्या है, उस तत्व का परमाणु क्रमांक। अब चूंकि हाइड्रोजन परमाणु की बात हो रही है तो हाइड्रोजन परमाणु का तो परमाणु क्रमांक एक होता है, इसलिए जेड की जगह जब एक रखेंगे तो एक का वर्ग एक हो जाएगा और सूत्र हो जाएगा माइनस तेरह दशमलव छः बटे एन स्क्वायर, इतने इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब देखिए इलेक्ट्रॉन तृतीय कक्षक से द्वितीय कक्षक में जा रहा है, तो सबसे पहले हम ज्ञात करेंगे कि इलेक्ट्रॉन जो तीसरे कक्षक में इस समय कूदने से पहले उसकी ऊर्जा तृतीय कक्षक में कितनी थी। तो देखिए ई थ्री अर्थात एन के जगह पर मैं क्या रख देता हूँ, तीन रख देता हूँ। तो ई थ्री बराबर माइनस तेरह दशमलव छः बटे तीन का वर्ग अर्थात माइनस तेरह दशमलव छः बटे नौ इतने इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इसी तरह मैं ई टू अर्थात जो इलेक्ट्रॉन जब कूदेगा द्वितीय कक्षक में तो उस समय उसकी ऊर्जा कितनी होगी कूदने के बाद, तो ये ई टू हो जाएगा भाई माइनस तेरह दशमलव छः बटे एन स्क्वायर की जगह दो का वर्ग अर्थात माइनस तेरह दशमलव छः बटे चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब कितनी ऊर्जा उत्सर्जित होगी, तो देखिए ई थ्री में से ई टू को घटा दीजिए तो उत्सर्जित ऊर्जा का जो मान होगा वो कितना होगा, E three minus E two. तो देखिए दोनों में क्या कॉमन है, माइनस तेरह दशमलव छः, तो माइनस तेरह दशमलव छः मैं कॉमन ले देता हूं, तो यहाँ से क्या बचेगा भाई, एक बटे नौ, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा प्लस एक बटे चार, सॉरी ये माइनस है तो ये हो जाएगा माइनस एक बटे चार। तो देखिए क्योंकि माइनस कॉमन है तो ये तो प्लस हो जाता, क्योंकि माइनस ई टू है इसलिए माइनस एक बटे चार। अब इसको सॉल्व करें तो देखिए माइनस तेरह दशमलव छः और ये छत्तीस इसका लघुत्तम आ जाएगा, तो ये हो जाएगा चार माइनस है ना नौ, इसका मतलब माइनस पाँच बटे छत्तीस, तो ये हो जाएंगे भाई, इसका गुणा कर दें तो अड़सठ हो जाएगा प्लस के अड़सठ बटे छत्तीस, भाई छप्पन तीस और तेरह पंजे पैंसठ और तीन अड़सठ, और अड़सठ में अगर छत्तीस का भाग दें, छत्तीस दूनी बहत्तर, तो लगभग आ जाएगा ये एक दशमलव आठ आठ इलेक्ट्रॉन वोल्ट, या इसको राउंड अप में क्या कर सकते हैं हम, वन पॉइंट नौ इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, तो जब इलेक्ट्रॉन तृतीय कक्षक से द्वितीय कक्षक में संक्रमित करेगा या कूदेगा, जंप करेगा, तो लगभग एक दशमलव नौ इलेक्ट्रॉन वोल्ट के लगभग ऊर्जा उत्सर्जित होगी। ठीक है, अब चलते हैं हम अगले प्रश्न पर। तो देखिए प्रश्न संख्या है सौ, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में पाशन श्रेणी आती है। ठीक है, तो पाशन श्रेणी कब आती है, कौन सी होती है, और ये आपको याद होने चाहिए कौन कौन सी श्रेणियां हैं। तो चलो इसका आंसर तो मैं बता देता हूँ, ये अवरक्त क्षेत्र में आती हैं। ठीक है, इसमें आंसर हो जाएगा भाई ए हो जाएगा। ठीक है, अब आप कहेंगे सर इनको कैसे याद करें, तो ठीक है मैं एक तालिका के रूप में इनको लिखकर आपको बता देता हूं, आप इनको थोड़ा देख लें और याद करने का प्रयास कर लेना। तो देखिए जैसे ये मैं आपकी स्क्रीन पर लेके आ गया हूँ, ठीक है, इस तरह से ये आ गई भाई। चलो इस तरह से देख लेते हैं। तो देखिए पहले है लाइमन श्रेणी, लाइमन की स्पेलिंग देख लेना, L Y M A N series. तो ये कब प्राप्त होती है, जब कोई इलेक्ट्रॉन उच्च ऊर्जा स्तर से प्रथम स्तर में आता है, संक्रमित करता है, मतलब किसी उच्च ऊर्जा द्वितीय से या तीसरे कक्षक से, चौथे कक्षक से, पांचवें कक्षक से कहाँ जाए, प्रथम कक्षक में आता है। तो जो आ, उत्सर्जित तरंगें वो लाइमन श्रेणी के अंतर्गत आती हैं, और ये किस में आती हैं, इन उत्सर्जित जो स्पेक्ट्रम है उसका जो तरंग दैर्ध्य है वो पराबैंगनी क्षेत्र में आता है भाई, किसमें, पराबैंगनी क्षेत्र में। अब इसके लिए जो लैम्डा मिनिमम है वो 912 आंगस्ट्रोम और लैम्डा मैक्सिमम क्या होता है, 1216 आंगस्ट्रोम के। अब आप कहेंगे सर ये सूत्र कैसे, अब देखिए आराम से आप निकाल सकते हैं, किसी भी सीरीज के लिए आप निकाल सकते हैं। जैसे कैसे एक सूत्र याद आप रखिए, वन अपॉन लैम्डा बराबर R one upon N one square minus one upon N two square. जैसे लैम्डा मिनिमम निकालना है तो इसके लिए क्या होगा कि द्वितीय कक्ष मिनिमम कब होगी, जब द्वितीय कक्षक से पहले कक्षक में संक्रमण करे, और अधिकतम कब होगा, जब अनंत से कहाँ है, प्रथम कक्षक में। तो जैसे लैम्डा मिनिमम निकालना है तो आप कैसे निकालेंगे कि वन अपॉन लैम्बडा मिनिमम कैसे निकालेंगे भाई, तो इसके लिए आप रख दीजिए बराबर आर तो है ही, तो देखिए एन वन की इस जगह पे क्या रखेंगे हम, एक, तो एक बटे एक का वर्ग माइनस एक बटे एन टू का मान क्या रखेंगे, दो, दो, तो ये हो जाएगा भाई वन अपॉन लैम्बडा मिनिमम बराबर आर, ठीक है, और ये एक माइनस एक बटे चार तो कितना हो जाएगा, तीन बटे चार। इसका मतलब लैम्बडा मिनिमम कितनी हो जाएगी भाई, इसका उल्टा कर दीजिए चार बटे तीन आर, और आर का मान आप जानते ही हैं रिडबर्ग नियतांक है, ठीक है, इसका मान रख के आप लैम्बडा मिनिमम का मान निकाल सकते हैं। इसी तरह हम लैम्बडा मैक्सिमम कैसे निकाल लेंगे भाई, कि वन अपॉन लैम्बडा मैक्सिमम बराबर one upon one square minus one upon क्या, अनंत का वर्ग, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको आराम से निकाल सकते हैं। अब देखिए बामर श्रेणी कब प्राप्त होगी भाई, नंबर दो श्रेणी होती है बामर श्रेणी, जब इलेक्ट्रॉन किसी उच्च ऊर्जा स्तर से द्वितीय कक्षक में संक्रमण करता है, ठीक है। और अब उच्च ऊर्जा स्तर के रूप में क्या हो सकता है, तीसरा कक्षक हो सकता है, चौथा हो सकता है, पांचवा हो सकता है, छठा हो सकता है, अनंत तक, ठीक है। और इसके लिए लैम्बडा मिनिमम का मान जैसे ये छत्तीस सौ छियालीस आंगस्ट्रॉम और मैक्सिमम का मान दिया हुआ है पैंसठ सौ तिरसठ आंगस्ट्रॉम, और ये भी जो जो तरंगें हैं वो पराबैंगनी और दृश्य क्षेत्र में पड़ती हैं, ठीक है। इसी तरह पाशन श्रेणी जिसकी अभी बात कर रहे थे, ये कब प्राप्त होती है, जब कोई इलेक्ट्रॉन किसी उच्च ऊर्जा स्तर अर्थात चार पाँच छः से कहाँ गमन करे, तीसरे कक्षक में गमन करे तो पाशन श्रेणी प्राप्त होती है। इसी तरह हम बात करें हाँ ब्रैकेट श्रेणी की, तो ब्रैकेट श्रेणी कब प्राप्त होती है भाई, जब किसी उच्च ऊर्जा स्तर अर्थात जैसे पाँच छः सात से चतुर्थ कक्षक में संक्रमण करें, और फुंड श्रेणी प्राप्त होती है जब छः सात आठ अर्थात उच्च ऊर्जा स्तर से वो पाँच में, आ, में गमन करे, ठीक है। तो इनको याद कर लेना, जैसे पाशन श्रेणी कहाँ अवरक्त क्षेत्र में प्राप्त होती है, ब्रैकेट श्रेणी अवरक्त क्षेत्र में और फुंड श्रेणी भी अवरक्त क्षेत्र में। तो पाशन, ब्रैकेट और फुंड ये तीनों तो होती हैं अवरक्त क्षेत्र में, लाइमन होती है पराबैंगनी क्षेत्र में और बामर श्रेणी पराबैंगनी और दृश्य क्षेत्र में होती है, ठीक है। तो आप आशा है इसको याद कर लेंगे। अब हम नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। तो देखिए इस प्रश्न को ध्यान से देखिए कि निम्न कथन को पढ़िए। यहाँ एस आर प्लस टू लिखा हुआ है, इसका मतलब जानते हैं कोई परमाणु प्लस टू में कब बदलेगा, जब वो दो इलेक्ट्रॉन त्यागे, ठीक है। इसका मतलब इसने दो इलेक्ट्रॉन त्यागे, तो इसको पढ़िए। इसका automic mass अर्थात परमाणु क्रमांक दिया है अड़तीस और परमाणु भार कहें या द्रव्यमान संख्या कहें वो 92 दिया हुआ है। इसका मतलब इसके जो नाभिक है उसमें प्रोटॉन जेड कितने, थर्टी एट, ठीक है। और न्यूट्रॉन कैसे निकालेंगे भाई, न्यूट्रॉनों की संख्या कैसे निकालेंगे, 92 से 38 घटा दीजिए तो ये हो जाएँगे चौवन, ठीक है भाई। फुट ये आगे भाई। अब देखिए, अब एस चूंकि इसमें प्रोटोनों की संख्या 38 है तो इलेक्ट्रॉनों मूल जो होगा एस आर उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी 38 होगी। क्योंकि ये एस आर प्लस टू में बदल रहा है इसलिए 38 से इसने दो इलेक्ट्रॉन त्यागे, इसलिए इस समय अर्थात एस आर प्लस टू में जो इलेक्ट्रॉन है वो कितने होंगे, 36 होंगे। अगर केवल एस आर होता तो इसमें भी इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होती, 38 ही होती। तो देखिए अब इनको पढ़िए, परमाणु क्रमांक 36 है गलत, परमाणु क्रमांक तो क्या है, प्रोटॉनों की संख्या होती है जो कितनी है 38, तो ये कथन तो भाई गलत है। इलेक्ट्रॉनों की संख्या 38 गलत है। अगर केवल एस आर होता, इस तरह से लिखा हुआ होता, तब तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या उसके परमाणु क्रमांक के बराबर हो जाती, प्रोटॉनों की संख्या अर्थात 38 हो जाती, लेकिन एस आर प्लस टू अर्थात इसने दो इलेक्ट्रॉन त्यागे, इसलिए 38 ना होके ये कितना होगा, 36 होने चाहिए, तो ये भी गलत है भाई। न्यूट्रॉनों की संख्या बावन है, बावन नहीं चौवन होनी चाहिए, क्योंकि ध्यान रखना प्लस टू प्लस थ्री से द्रव्यमान संख्या पे प्रभाव नहीं पड़ता, केवल इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर प्रभाव पड़ता है, तो ये भी गलत हुआ भाई। प्रोटॉनों की संख्या 38 है, ये बात तो सही है, तो इसमें केवल कथन कौन सा है, चार सत्य है। तो देखिए कौन से कथन सत्य हैं, तो इसमें एक दो गलत है भाई, दो तीन, केवल चार, तो C is the correct answer. तो आशा है आपके ये समझ में आ गया होगा। अब हम अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो देखिए इसमें भी कथन दिए गए हैं। कथन ए को ध्यान से पढ़िए कि इलेक्ट्रॉन पुंज क्रिस्टलीय सतहों में विवर्तित होता है। इलेक्ट्रॉन पुंज क्रिस्टलीय सतहों में विवर्तित होता है, ये आपने कहाँ पढ़ा था, डेविसन और जर्मर प्रयोग में, ठीक है, जब निकल क्रिस्टल से टकराकर वो विवर्तित हो जाता था, ठीक है। अब कारण क्या दिया गया है इसमें, इलेक्ट्रॉन की द्वैत प्रकृति होती है, अर्थात वह कण व तरंग दोनों की तरह व्यवहार करता है। ये किसका कथन है भाई, डी ब्रोगली का है। तो अब देखिए इसमें तो दोनों ही सही है ये तो भाई, तो ए और आर, आर दोनों सत्य हैं, आर एक ही सही व्याख्या करता है, तो ये ही सही हो गया इसमें तो, ठीक है भाई। ये सही व्याख्या नहीं कर रहा है, बिल्कुल गलत, ये, ये तो सही तो यहाँ तक तो सत्य है, लेकिन व्याख्या नहीं कर रहा है, ये बात सही नहीं है। तो इसमें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा आपको, और पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। अब प्रश्न संख्या 104, तो देखिए निम्नलिखित सारणियों का मिलान कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। ये सीडीएस में आया हुआ प्रश्न है। अपवर्जन सिद्धांत किसने दिया था, अनिश्चितता का सिद्धांत किसने दिया था, दृश्य क्षेत्र में हाइड्रोजन परमाणु का परमाणुवीय स्पेक्ट्रम अभी आ, अभी तो अभी ना याद आ गया होगा ना, बामर, ठीक है, कौन सा था? दृश्य क्षेत्र में बामर। ठीक है, तो और क्वांटम यांत्रिकी, तो देखिए अपने आप सबसे पहले आपको ये तो या, याद आएगा, सी में देखिए सी में क्या हो जाएगा? एक। ठीक है, अब अनिश्चितता का सिद्धांत सी में देखिए, अब सी में एक कहाँ कहाँ है, अपने आप एक से ही पता लग जाए, तो कभी भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। अब आप देखिए कि सी में एक आएगा, मान लो आपको केवल एक यही याद होता, सोचिए, तो सी में तो एक आना है, तो देखिए सी में देखिए एक केवल ऑप्शन डी में है, तो डी ऑटोमेटिक सही हो जाएगा। वैसे और को भी देख लेते हैं, अपवर्जन सिद्धांत दिया था पाउली ने, अब देखिए इसको और देख लेते हैं, अपवर्जन सिद्धांत दिया था पाउली ने, तो ए में चार आना चाहिए, चार है बिल्कुल सही है ए के लिए। और अनिश्चितता का सिद्धांत दिया था हाइजेनबर्ग ने, तो देखिए बी में क्या होना चाहिए, दो, तो बी में दो आ गया। ये तो आप बात कर ही लिए क्वांटम यांत्रिकी वो श्रोडिंगर ने, ठीक है, तो इसमें करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, डी हो जाएगा।
तो इसी के साथ हम इस सीरीज को यहीं समाप्त करते हैं। आशा है आप लोगों को ये पसंद आई होगी। हाँ, अगर वास्तव में पसंद आई है और आपने वीडियो पूरा ध्यान से देखा है और आपको ऐसा लगता है कि आपके लिए कुछ उपयोगी हो सकता है, तो चैनल को प्लीज़ लाइक कर दें और अगर वीडियो को करना चाहें तो किसी साथी की सहायता के लिए आप शेयर भी कर दें। धन्यवाद, नमस्कार।